हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूँ super fast classes YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे यूपी बोर्ड का क्लास टेंथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। जी हमें दोस्त स्क्रीन पे देख सकते हो दो हज़ार तेईस का इंग्लिश यानी अंग्रेजी का क्वेश्चन पेपर है जिसका कोड है आठ सौ सत्रह डी आई। ठीक है, दो हज़ार तेईस में जो सात सेट आए थे इंग्लिश के उसमें से आई थिंक ये दूसरा वाला आपका सेट है। ठीक है, पहले सेट को हमने सॉल्व कर लिया है इससे पहले इंग्लिश का, तो उसको आप देखना चाहते हो तो आप चैनल पे चले जाना और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में मैंने, ठीक है, एक प्लेलिस्ट बना दी है जिस उसमें जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर मैं सॉल्व करा रहा हूँ, जैसे हिंदी का मैंने चार सेट करा दिया है, ठीक है, साइंस का दो सेट करा दिया है, तो जितने भी प्रीवियस ईयर कराया हुआ है एक प्लेलिस्ट उसकी बना दी है, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो। बाकी उस प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल दूंगा। तो चलो इस वीडियो में हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, इस पूरे के पूरे पेपर को। समझ जाओ कि आप लोग के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सातों सेट है, इससे ना ना इंपॉर्टेंट कोई मॉडल पेपर है ना कुछ, सबसे ज़्यादा यही इंपॉर्टेंट है। तो चलो शुरू करते हैं इनको सॉल्व करना। सबसे पहले आप जानते हो कि आपका शुरू में बीस मार्क का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा भाई पार्ट ए के अंतर्गत। तो चलो सबसे पहले हम लोग इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। थोड़ा एक मिनट मैं मोबाइल को थोड़ा ऑफ कर देता हूँ, नहीं तो काफ़ी सारे लड़कों का यहाँ पे मैसेज आएगा तो दिक्कत हो जाएगी। चलो भाई, आ, कहोगे कि मोबाइल को ऑफ कर दोगे तो वीडियो कैसे शूट करोगे? ऑफ नहीं, एक्चुअली फ्लाइट मोड कहने का मतलब था। चलो तो यहाँ सबसे पहले पार्ट ए के अंतर्गत जो आप लोग का ये पैसेज बेस्ड क्वेश्चन नंबर जो एक से थ्री तक एमसीक्यू होगा, यानी पहला दूसरा और तीसरा, उसके लिए एक ये पैसेज दिया रहेगा। ये पैसेज आपकी बुक से नहीं होगा, कहीं ये बाहर से होगा, ठीक है। और इस पैसेज को पढ़कर आपको तीन प्रश्नों का उत्तर देना होगा। तो चलो देखो, ऐसे प्रश्नों को करने के लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, इसको अनसीन पैसेज बोल सकते हैं। तो अनसीन पैसेज को करने से, पढ़ने से पहले आप क्वेश्चन पढ़ लो कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं और देखो इस क्वेश्चन का ना तो आप ऐसे ही आंसर दे सकते हो बिना पढ़े। क्यों? क्योंकि देखो ये ये क्या है, An old man was distressed because his sons are always quarreled with one another. One day he called them to him and showed uh, them a bundle of sticks and tied together. ये वो कहानी है जिसको आप शुरू से ही पढ़ते आ रहे हो, वो यूनाइटेड <laughs> वाला, ठीक है, मतलब जिसमें मतलब उसके पुत्र होते हैं भाई, हमेशा एक दूसरे से वो झगड़ते हैं, इसलिए जो ओल्ड मैन होता है वो क्या होता है, डिस्ट्रेस होता है, एक तरह से बोल सकते हैं कि दुखी होता है। तो उनको समझाने के लिए आ, मतलब एक बंडल ऑफ स्टिक लाता है, ठीक है, और उसको तोड़ने को बोलता है। तो मतलब उसके सन्स नहीं मतलब तोड़ पाते हैं और अकेले अकेले वो मतलब आराम से वो टूट जाएगी, मतलब स्टिक यानी छड़ी। तो इस माध्यम से वो क्या समझाना चाहते हैं, इस माध्यम से वो समझाना चाहते हैं कि भाई तुम सब यूनाइटेड रहोगे तो मतलब हमेशा मजबूत रहोगे और अलग अलग रहोगे तो कमज़ोर रहोगे। तो वही यहाँ पे ये है। तो यहाँ पे तो ये काफ़ी आसान दिया था, बाकी इसको आप पढ़ सकते हो। देखो इसका मैं यहाँ क्वेश्चन दिखाता हूँ, बिना पढ़े भी इसका आंसर दे सकते हैं। देखो An old man was distress because, एक जो ओल्ड मैन था वो हमेशा डिस्ट्रेस रहता था। क्यों? क्योंकि his sons quarrelled some time with him, some time with him means उसके साथ क्वारल्ड करते थे, तो उसके साथ नहीं करते बल्कि अपने आप में करते थे। His sons quarrelled with their friends, नहीं नहीं, his sons are will always quarrelled with one another, एक दूसरे से, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। ठीक, चलो इसको बाकी पैसेज को पढ़ोगे तो कहीं लिखा भी होगा डायरेक्ट। ठीक है, चलो आगे हम लोग देखते हैं। अगला है इसमें फर्स्ट के बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन कि an old man was distressed it means, okay मतलब एक ओल्ड मैन जो था वो डिस्ट्रेस रहता था, it means इसका मतलब है कि he was, वो क्या था भाई, डिस्ट्रेस था एक तरह से, यानी हम लोग बोल सकते हैं डिस्ट्रेस का मतलब क्या कि वो सैड रहता था भाई, दुखी रहता था अपने बच्चों को लेकर। ठीक है, तो ये सैड हो जाएगा, हैप्पी तो होगा नहीं, हेल्पफुल तो होगा नहीं, एंग्री तो होगा नहीं, डिस्ट्रेस मीन्स दुखी रहता था क्योंकि उसके बच्चे आपस में लड़ा करते थे। और ये थर्ड वाला है कि which word in the passage is opposite of weak, weak का अपोजिट क्या है पैसेज में दिया हुआ शब्द, तो भाई वीक यानी कमजोर, तो यहाँ पे देखो लास्ट में वो लिखा है कि अगर वो मतलब एक साथ रहते हैं, सॉरी मतलब अलग अलग रहते हैं, डिसयूनाइटेड रहते हैं, तो they would always be weak, तो हमेशा वो मतलब वीक रहेंगे, और अगर वो यूनाइटेड रहते हैं तो वो, वो हमेशा क्या रहेंगे, स्ट्रांग रहेंगे। ठीक, तो यहाँ स्ट्रांग हो जाएगा, तो अपोजिट वीक का स्ट्रांग हो जाएगा। ठीक, वीक मीन्स कमजोर और स्ट्रांग मीन मजबूत, सिंपल। तो देखो ये तीनों मतलब प्रश्नों का हमने आंसर दे दिया, बाकी यहाँ पे जो पैसेज दिया रहेगा उसको पढ़कर ही यहाँ जो क्वेश्चन पूछा रहेगा उसका आंसर आपको देना होगा। तो अगर ऐसा आसान आ जाता है तो आसानी से इसको करने में टाइम नहीं लेगा, और थोड़ा अगर यहाँ कठिन पैसेज आता है तो करने में टाइम यही लेगा, बाकी अब आगे के टाइम नहीं लेंगे, ये और आसान है। ठीक, तो चलो क्योंकि अब ये तो आपके बुक से होंगे तो चलो इसको करते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर चार से आठ तक थोड़ा आपका ग्रामर बेस्ड होगा। ठीक है, ग्रामर बेस्ड इसमें क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन नंबर चौथा पाँचवा छः से लेकर मतलब वही आठ तक। तो चलो इनको करते हैं। देखो इनको करने से पहले देखो मैं आपको बता दूं, इसमें हम लोग इस पूरे के पूरे पेपर को सॉल्व करेंगे, और इधर जो आपके ये आपके आर्टिकल और आर्टिकल है ना, ये वाले सब आर्टिकल, ठीक है, आ, देख सकते हो ये साइंस एग्जीबिशन पे रिपोर्ट रिपोर्ट लिखने को आया है। ठीक है, ये एप्लीकेशन है, लेटर है, सबको हम लोग अच्छे से सॉल्यूशन करेंगे। इधर ये जो सब क्वेश्चन है इन सबको क्वेश्चन को हम आ, करेंगे। ठीक, चलो, और इन क्वेश्चन का देखो जो उधर सब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनका पहले से ही मैं अच्छे से देखो ये सॉल्यूशन लेकर आया हूँ, आप लोग देख सकते हो अच्छे से जो भी चीज़ है ये देख सकते हो सब, ये आपका आर्टिकल आर्टिकल सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो भाई। ठीक, तो ये सब सॉल्यूशन के साथ आप पीडीएफ चाहते हो तो ये पीडीएफ कहाँ मिलेगा और आपको लेना चाहिए मेरे भाई। ठीक, इसको भी थोड़ा मैं बता दूँ, उसके बाद ये आगे के क्वेश्चन को मैं सॉल्व करता हूँ। देखो हमारी एक ऐप है, ठीक है, हमारी ऐप कौन सी है, यूपीएमएसपी स्टडी, यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, गूगल प्ले स्टोर पे सर्च करोगे तो ये ऐप आ जाएगी। ऐप का नाम यहाँ से भी देख सकते हो, ये यूपीएमएसपी स्टडी, ठीक। इसका लिंक इस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। अब देखो यहाँ आओगे ना तो इस ऐप पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। देखो यहाँ अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर फ्री में चाहते हो तो यहाँ प्रीवियस ईयर पेपर सेक्शन में आकर फ्री में आपको मिल सकता है प्रीवियस ईयर पेपर। आप अगर उसका अच्छे से सॉल्यूशन चाहते हो, जैसा कि अभी आपको यहाँ पे मैं दिखाया हर एक पेपर सेट का, जैसे ये पेपर जैसे देखो इसमें सॉल्यूशन किया गया है, और ये साइंस, इंग्लिश, हिंदी, मैथ सबका पेपर का सॉल्यूशन किया गया है। और हर एक कोड का आप जानते हो कि सात कोड होते हैं आपके पूरे यूपी में। हिंदी के सात कोड 2023 में आए थे, मैथ के सात कोड, साइंस के सात कोड, और 2024 में जो पेपर बनेगा ना इन्हीं सातों कोडों में से इधर उधर पेपर मतलब कर कर बनेगा, ठीक है, अधिकांश, ठीक मेरे भाई। तो इसलिए सातों कोडों को सॉल्व कर लेते हो पिछले साल के ना, तो आपके एग्जाम में उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसलिए मैंने ये पूरा पूरा ये सिस्टम बनाया हुआ है। तो देखो यहाँ आवर कोर्स में आओगे, क्लास टेंथ में आओगे, ठीक है, तो यहाँ आपको देखो यहाँ पर निन्यानवे रुपये पेमेंट करने को बोलेगा, ठीक। अब इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ से देखो डायरेक्ट यहाँ से आप पे नाउ कर सकते हो, गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे, किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। अगर आपके पास नहीं है सिस्टम तो यहाँ देखो ये क्यू आर कोड है, इस क्यू आर कोड पर किसी भी दुकान से या अपने भैया से किसी भी कहीं से भी आप पेमेंट इस क्यू आर कोड को स्कैन करा कर करा दोगे, और कराने के बाद जो पेमेंट है उसका फोटो ले लेना और इस नंबर पे आप भेज देना, ठीक है। और भेजने के बाद तुरंत आप कॉल भी कर लेना, ठीक है, या फिर आ, कॉल नहीं लगती है तो आप व्हाट्सएप पे भेज देना, मैं जो ही देखूंगा व्हाट्सएप पे आपको इस बैच में ऐड कर दूंगा, ठीक है भाई। अब देखो इस बैच में कहो कि भैया हमने एक जगह से ख़रीदा है, वो तो बैच में कुछ भी नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो मैं जानता हूँ मेरे भाई, उस जहाँ से आप ख़रीदे हो ना, इस इन सब चीज़ों के लिए मैं पिछले छः सात महीने से तैयारी कर रहा था, ये छः सात महीने से सब सॉल्यूशन कर रहा था, और वो मेरा देखा देखी मात्र मतलब दस पंद्रह दिन पहले, मतलब पहले वो क्या किए हैं कि मतलब पूरा मतलब देख कर कि भैया नीलेश तो लॉन्च कर दिया, मैं भी लॉन्च करता हूँ, तो देख कर लॉन्च किए हैं, कॉपी की है एक तरह से। कितना कॉपी करोगे भाई, ये जो मैंने लिखा है ना यहाँ पे देखो, जो ये चीज़ें मैं लिखा है ना नेचुरली एकदम अच्छे से आपको किसी भी क्वेश्चन बैंक में नहीं मिलेगा। ये जो आ, ये जो आप देख रहे हो इतने में, आप क्वेश्चन बैंक में देखोगे तो इतना बड़ा बड़ा आपका रिपोर्ट दिया हुआ है। ये जो रिपोर्ट लिखने को आता है देखो इतने में लिखा है, और ये साइंस एग्जीबिशन पे है और एक क्राफ्ट एग्जीबिशन पे आता है। अभी मैं आऊँगा तो आपको बताऊँगा भी, आप साइंस एग्जीबिशन वाला एक ये याद करो और क्राफ्ट एग्जीबिशन वाला आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। कैसे अभी यहाँ पे आऊँगा तो मैं आपको बताऊंगा, बस दो चार शब्द आपको चेंज करना है, बस दो चार शब्द ही, ज़्यादा नहीं। तो चलो, तो ये सब चीज़ें मैं खुद से लिखा हूँ, पिछले छः महीने से तैयारी कर रहा हूँ, और वो लोग मतलब देखा देखी भाई आ, मतलब बस लॉन्च कर दिए। और मैं देख रहा हूँ कि मैं तो आपको निन्यानवे रुपये में मात्र दे रहा हूँ ये सब चीज़ें ना, वो मतलब डेढ़ डेढ़ सौ, दो दो सौ, तीन तीन सौ रुपये में आपको दे रहे हैं, ठीक। तो चलो बाकी दूसरे की क्या ही बात, आप यहाँ से आकर आप यहाँ से डायरेक्ट पेमेंट कर लेना, यहाँ पे क्यू आर कोड से भी पेमेंट करा सकते हो। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको हर एक सब्जेक्ट का सातों सातों सेटों का पेपर मिलेगा विथ सॉल्यूशन।
वीडियो भी मिलेगा, पीडीएफ भी मिलेगा। और देखो अभी नहीं बता रहा था आपको, टेस्ट भी हर पेपर सेट का मिल जाएगा एमसीक्यू का, यानी 40 से 50 यहाँ पे टेस्ट भी आपको मिल जाएंगे। और जो बोर्ड ने model paper जारी किया है, जिसको सब लोग वायरल पेपर वायरल पेपर कर कर यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, उसका भी सॉल्यूशन एकदम अच्छे से पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक। चलो इससे क्या होगा कि बीच बीच में छुट्टी है, जैसे आपको 22 का हिंदी का पेपर है, उसके बाद सीधे आपका 27 का मैथ का है, तो बीच में 4 दिनों की जो छुट्टी आपकी है, उस 4 दिनों की छुट्टी में पूरा आपके पास वो पेपर रहेगा, तो आप चीज़ें रिवाइज कर सकते हो पीडीएफ से। और वीडियो देखोगे तो पीडीएफ से आप, वीडियो से आप कभी रिवाइज नहीं कर सकते, क्योंकि एक दो दो घंटे की वीडियो होगी, समझ जाओ, तो इसलिए कह रहा हूँ। बाकी चलो ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलता, आगे मैं चलता हूँ, आगे चीज़ों को सॉल्व करता हूँ, आप, आप लो या मत लो। चलो अगला है ये his friend, okay, his friend और dot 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 before. देखो अंत में कहा कि आप लो या मत लो, आपको लेना चाहिए भाई, ठीक है, आपको लेना चाहिए। His friend, आप मुझसे नहीं सजेशन लो तो अपने बड़े भैया, अपने पेरेंट्स, अपने टीचर से सजेशन लो कि क्या हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर इतने मात्र निन्यानवे रुपये में सब कुछ मिल रहा है, हम ले ले, तो कहेंगे कि अरे भाई निन्यानवे रुपये क्या है, इसके लिए अगर नौ सौ निन्यानवे भी पेमेंट करना पड़े तो ले लो। चलो his friend dot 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 before he reach there, okay, यहाँ भरना है कि क्या भराएगा, मतलब his friend मतलब उसका दोस्त, ठीक है, बिफोर ही रीच मतलब उसके पहले पहुँच, उसके पहुँचने से पहले वहाँ पहुँच चुका था, तो यहाँ क्या भराएगा भाई, तो यहाँ आपका भराएगा चौथे का ये यहाँ पे हैड गॉन। हमेशा यहाँ पे क्या आता है, past perfect tense, had gone. जैसे मतलब होता है ना कि जैसे आ, कि चोर के आने से, चोर के आने से पहले पुलिस भग चुकी थी, तो वहाँ पे आपका सबसे जो पहले होता है ना, पहले आपका पास्ट परफेक्ट टेंस यूज होता है ऐसे क्वेश्चन में, पास्ट परफेक्ट, और फिर उसके बाद आपका पास्ट इंडिफिनिट। तो देखो his friend had gone, तो ये क्या है, पास्ट टेंस है, और यहाँ देखो रीच्ड मतलब ये इंडिफिनिट टेंस है, सिंपल। चलो आगे देखते हैं, चौथे के बाद पांचवा प्रश्न कि if you do not want anything more you are, ठीक है, क्या है मेरे भाई, एक बार और पढ़ता हूँ, if you do not want anything more you are, okay, मतलब आप और भी चीज़ों को नहीं जानना चाहते, if you do not want anything more, आप और चीज़ों को नहीं जानना चाहते हो तो you are हो, आप क्या हो भाई, सेटिस्फैक्ट्री हो या सेटिस्फाइंग हो या डिससेटिस्फाइड हो, डिससेटिस्फाइड हो या सेटिस्फाइड हो, तो सही ऑप्शन सेटिस्फाइड होगा, संतुष्ट हो भाई। जैसे आप क्लास में कोई टीचर आपको कोई सवाल बता रहा है और उस, उस सवाल से आप पूरी तरह से संतुष्ट हो गए, या पूरे चैप्टर आपको बता रहा है, ठीक है, चैप्टर के बारे में कुछ बता दिया तो आप पूरी तरह से संतुष्ट हो गए कि हाँ चैप्टर मैं अब लगा लूँगा, तभी तो आप उससे कुछ नहीं पूछोगे, ठीक है। तो वही कह रहा है कि if you do not want anything more, यदि आप और ज़्यादा नहीं चाहते हो, ठीक है, तो you are, तो आप सेटिस्फाइड हो, संतुष्ट हो, इसका मतलब डी वाला ऑप्शन हो जाएगा पांचवे का। क्वेश्चन नंबर छः क्या है कि इसमें देखो ये रीअरेंज करना है, रीअरेंज करना है, जैसे ये she lot a money of borrowed has them from, ये इससे मिलकर एक वाक्य बनेगा और उस वाक्य को अलग अलग देखो ये उल्टा सीधा कर कर दिया है, इसमें जो मतलब सही वाक्य है उसको आपको छांटना है। तो देखो इसी का उपयोग कर कर ये वाक्य बने हैं। तो she has from them a money of देखो ऐसे ही पढ़ने पे ये गलत लग रहा है, ठीक। Has she them from off, देख रहे हो ये भी पढ़ने से गलत लग रहा है, ये तो आपका पढ़ने से ही समझ में आ जाएगा कि सही है गलत। Borrow, borrowed has she a money, ऐसे ये भी देखो पढ़ो आपको गलत लगेगा। अब ये पढ़ो जो तीन गलत तो ये सही होगा। अब इसको पढ़ो आपको देखो she has borrowed a lot of money from them, देख रहे हो ऐसे ही काफ़ी अच्छा लग रहा है पढ़, पढ़ रहे हो तो, तो ये सही हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है कि which of the following word is misspelled, इसमें से गलत कौन सा शब्द है, मिस स्पेल्ड हमें छाटना है। इंपॉर्टेंट, देखो इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख रहे हो टी ई एन टी है, रहता है क्या टी ए एन टी, ठीक है, तो यही गलत है और हमें गलत ही छाटना था। बाकी ये इंपॉर्टेंस है, देखो ये इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंस का मतलब क्या है, ये इंपॉर्टेंट मीन्स महत्वपूर्ण होता है कि भाई ये पेपर काफ़ी महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंस क्या होता है कि भाई मतलब आ, स्वस्थ रहने के लिए आ, रोज नहाना, आ, नहीं नहीं ये नहीं बोल सकते। महत्व में कोई सेंटेंस देखो क्या मैं बताऊं, मतलब आ, यह क्या यार, आ, जैसे देखो जैसे मैं बोल दूं कि इस चीज़ का आ, पढ़ने पढ़ने लिखने में बहुत महत्व है, तो आ, हम महत्व तो इसमें this this things is very importance in पढ़ने लिखने ऐसे कर दो तो वही है इम्पोर्टेंस, ठीक। ये नाउन होता है, ये नाउन शब्द होता है। चलो बाकी ये इम्पॉसिबल आप जानते ही हो, ये भी सही है। इम्पैक्ट यानी महत्व, ये भी सही है, ठीक। इंपॉर्टेंस, इम्पैक्ट, इम्पॉसिबल, ये स्पेलिंग तीनों याद कर लेना, इनमें भी आपके गलती कर कर इधर उधर पूछा जा सकता है मतलब आपके एग्जाम में। और ये भी सही स्पेलिंग याद कर लेना, टी ए एन टी होता है। चलो आठवां प्रश्न क्या है कि fill in the gap with suitable preposition, suitable preposition के साथ आपको भरना है। Fruits were distributed dot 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 those five boys, देखो यहाँ those five boys पांच बच्चों को लिखा है, अगर पांच बच्चों में बांटा गया है तो यहाँ क्या भरा जाएगा, यहाँ आठवें क्वेश्चन में तो इसमें आपका भरा जाएगा अमाउंग, और अगर दो बच्चों में केवल बांटा जाए तो बिटवीन। तो इस चीज़ को याद रखना, कभी कभी आपको यहाँ मतलब राम एंड श्याम दे दे तो यहाँ बिटवीन भराएगा कि fruit fruits were distributed between Ram and Shyam. अगर दो बच्चों का यहाँ पे नाम दे दे या टू बॉयज कह दे तो यहाँ बिटवीन भराएगा, क्योंकि दो दो बच्चों के बीच अगर कोई चीज़ बांटा जाए तो वहाँ बिटवीन लगेगा, और दो से अधिक बच्चों के बीच अगर कोई चीज़ बांटी जाए तो वहाँ अमाउंग यूज होगा। क्लियर मेरे भाई? चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ दस देख सकते हो। ये देखो, ये क्वेश्चन नंबर नौ दस आपके बुक से यहाँ पे एक पैसेज दिया रहेगा, प्रोज के किसी भी चैप्टर से ये हो सकता है, और उससे रिलेटेड दो यहाँ पे एमसीक्यू पूछा रहेगा, ठीक। तो ये तो बिना पढ़े भी उत्तर दे सकते हो। But suddenly a strong wind began to blow, okay, ये, ये लेंचो वाले चैप्टर से। अब देखो इसको आप पहले से पढ़े होगे तो इसको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट करने की क्या जरूरत है। अलॉन्ग विद दी रेन, मतलब रेन के साथ, along with the rain और, आ, रेन के साथ, वर्षा के साथ dot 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 began to fall, क्या फॉल यानी क्या गिरना प्रारंभ हो गया भाई, क्वेश्चन नंबर नौ में हमें भरना है, ठीक। तो भाई हेल स्टोन सिंपल, यहाँ पे कहीं पढ़ोगे तो आपको मिल जाएगा, देखो यहाँ हेल स्टोन, ठीक। आगे देखो the cornfield belong to, cornfield किसको बिलोंग करता था, लेंचो, लेंचो को। हम सबसे पहले मतलब ये तो जानते ही है, इसको पढ़ोगे तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर भी मिल जाएगा, लेकिन पढ़ने की क्या जरूरत। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर हम लोग ग्यारह से तेरह तक देख लेते हैं। ओके, अब देखो ग्यारह से तेरह तक यानी ग्यारह, बारह और तेरह, यानी ये तीन क्वेश्चन होंगे, ये डायरेक्ट आपके प्रोज से एमसीक्यू होंगे। यहाँ ये भी प्रोज से ही एमसीक्यू था, लेकिन इसके लिए पैसेज दिया था, लेकिन ये डायरेक्ट होंगे, कोई पैसेज नहीं, यानी प्रोज से आप लोग का पाँच मार्क का एमसीक्यू आएगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखना, ठीक। तो सारे प्रोज के जो एमसीक्यू है आप एक, एक बार जो भी नोट्स वोट्स बनाए हो उनसे पढ़ लेना भाई। चलो देखते हैं ग्यारह number question, Nelson Mandela become, became the first black of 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 South, sorry dot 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 of South Africa. तो यहाँ क्या भरा जाएगा, Nelson Mandela became the first black क्या prime minister, vice president, president या फिर डिफेंस प्रेसिडेंट। यहाँ पे भरा जाएगा प्रेसिडेंट, भाई प्रेसिडेंट बने थे। चलो तो ये क्लियर क्वेश्चन नंबर ग्यारह। चलो क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। Mahseer is a large fish found in the fresh water of dot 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 river. किस रिवर में भाई, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, गंगा। तो आपने पढ़ा होगा ये आपका कुर्ग वाला जो चैप्टर है उसमें, ठीक। क्वेश्चन नंबर बारह के लिए आपका ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा, कावेरी में पाई जाती है। यहाँ आ जाते हैं इस बगल, इस बगल है ये देखो, ये क्या क्वेश्चन है कि दी बस फेयर यानी बस का फेयर भाड़ा फ्रॉम वॉलिज विलेज, बाली के विलेज से टू दी टाउन यानी शहर तक वाज डॉट डॉट पैसे वन वे, यानी एक तरफ के कितने पैसे थे, ये हमें बताना है कि उसके घर से और शहर के मतलब जो बस का भाड़ा था एक तरफ का कितना था भाई, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी या फिर ट्वेंटी। यहाँ हमें बताना है कि एक तरफ का कितना भाड़ा था, तो भाई थर्टी पैसे था। चलो अब देखो क्वेश्चन नंबर चौदह पंद्रह, क्वेश्चन नंबर चौदह पंद्रह क्या है, तो यह है आपका ये एक प्रोज वाला जो चैप्टर है ना, जितने भी प्रोज वाला वो बता बोल रहा हूँ, पोइट्री वाले, ठीक है, उनमें से किसी भी पोएट्री का यहाँ चार पंक्ति या दो दो पंक्ति या जितना मन करे वो तो देने के ऊपर है, दे सकता है, लेकिन सामान्यतः चार ही पंक्तियाँ देगा और इससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहता है। तो, तो यहाँ पे देखो, some say the world will world will end in fire. Okay, ये फायर एंड आइस से है, पढ़े ही हो इसको पहले ही, और इसका मैंने तो सेंट्रल आइडिया भी लिखवा रखा है आपको। तो देखो, who is the speaker in the above line, in above line में स्पीकर कौन है भाई, तो leader, a teacher, the poet, a boy.
तो इसमें हमें बताना है कि कौन सा है इसमें, आ, तो द पोएट है भाई, इसमें तो सिंपल पोएट है, लीडर या इसमें स्पीकर कौन है, तो स्पीकर बोलता है कि सम आ, से कुछ लोग कहते हैं कि the world will end in fire की मतलब जो संसार है वो फायर से आ, नष्ट होगा एक तरह से। सम से इन आइस की सब लोग, कुछ लोग कहते हैं कि मतलब वो बर्फ से, तो ये चलो ये तो जानते ही हो, अर्थ बताने की क्या जरूरत। पंद्रह नंबर है कि in the speaker's opinion the world world will end in dot dot ice fire, both ice and fire, neither ice nor fire nor fire. तो देखो कहने का मतलब कि बर्फ से आ, बर्फ से आग से, बर्फ और आग दोनों से, या फिर ना आग से या ना बर्फ से। तो इसका सही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, पंद्रह का भी आपका आ, देखो कि क्या ऑप्शन भाई सही होगा, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो ये बी वाला हो जाएगा, फायर। अब कहोगे कि मैं फायर पे क्यों लगाया, यहाँ ये बोथ आइस एंड फायर होगा, काफ़ी लोग इसी पे क्लिक करके आएंगे, तो सही है चैप्टर के अनुसार तो यही मतलब होगा, ठीक है, चैप्टर के अनुसार, क्योंकि चैप्टर में आ, मतलब लेखक बोलते हैं कि अगर आग से नहीं समाप्त होता है तो वो आइस से समाप्त हो जाएगा, ठीक। लेकिन यहाँ देखो इस पैसेज में दिया है कि I hold with those who favour fire, अभी चार ही पंक्तियाँ दिया है और इन्हीं चार पंक्तियों के आधार पे हमें छांटना है, तो इन चार पंक्तियों के आधार पे ये फायर सही होगा। आगे वो लिखते हैं अंत में अब आइस से, तो यहाँ पे इसके अनुसार तो फायर ही होगा, तो ये बी वाला हो जाएगा। चलो <clears throat> आगे चलते हैं। आ, अगला है कि एक मिनट, अगला देखो क्वेश्चन नंबर 16 से 20 तक। अब 16 से 20 तक जो एमसीक्यू है ना, ये आपके सप्लीमेंट्री रीडर से हैं, जो एकदम अंत वाला पार्ट है। तो चलो इनको करते हैं। जैसे यहाँ पे देखो जो आ, इसका एक तरह से पहला क्वेश्चन है और पूरे पेपर का पंद्रह के बाद सोलह नंबर क्वेश्चन सप्लीमेंट्री रीडर का भी ये फर्स्ट क्वेश्चन है। सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, यहाँ पांच क्वेश्चन रहेंगे। तो चलो इसको करते हैं। Hari Singh did not know, okay Hari Singh नहीं जानता था how to cook but told but told that he could cook. Okay Hari Singh भाई खाना बनाना नहीं जानता था, लेकिन उसने कहा कि वह जानता है। ऐसा उसने क्यों किया भाई? He wanted work and food, पहला है कि he wanted, वह चाहता था वर्क एंड फूड, काम करना और खाना, तो ऐसा नहीं था भाई, उसके पीछे कुछ और रीजन था। He wanted some place to sleep for a night, ऐसा भी नहीं है। He wanted to train Anil as a cook, he wanted to learn cooking. अब देखो ये तो सारा मतलब सब कुछ फंसाने वाला ऑप्शन दिया है, ठीक है, लेकिन इसका जो सही ऑप्शन होगा ये फर्स्ट वाला, अब ये ऑप्शन के अनुसार होगा। पूरे चैप्टर के अनुसार तो ये सही नहीं होना चाहिए, लेकिन अब ऑप्शन के अनुसार यही सही होगा। क्यों? क्योंकि he wanted work and food, की वह मतलब काम करना चाहता था और खाना चाहता था, और इसके पीछे रीजन क्या था, तो भाई वो चाहता था, वो उसका पैटर्न ही था रहकर मतलब कहीं ना कहीं और सारी चीज़ें देखकर और चोरी करना, लेकिन आ, मतलब ऑप्शन के अनुसार ऐसा दिया नहीं है, तो यही सही हो जाएगा, पहला ही सिंपल। चलो अगला है सोलह के बाद सत्रह नंबर कि during treatment of the dog the doctor. Okay ये ट्रिकी वाला जो चैप्टर है उससे है। क्या किए, operated the dog या gave the dog many thing to eat, kept an eye on the dog giving him no food but plenty of water, बिल्कुल यही है। गेव द डॉग और लोटा, नहीं फूड तो नहीं दिए भाई। <laughs> केप्ट एन आई मतलब उस पर ध्यान रखे और उसको आ, मतलब कोई भोजन नहीं दिए और बहुत सारा उसको एक तरह से बोल सकते हैं कि पानी भी, पानी उन्होंने दिया, ठीक। चलो ये ट्रिकी वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। उसके बाद अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि bright mother gifted him a book the travel of monarch X, ऐसे ही सही हो जाएगा। Which of the following statement is correct, okay इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर उन्नीस में। देखो Matilda borrowed a necklace of real diamond, okay real diamond का उधार लाई, गलत है भाई, जो मतलब उसने लाई थी अपने दोस्त से मांगकर वो रियल डायमंड का नहीं था। Matilda borrowed a necklace of real, देखो यहाँ पे भी रियल डायमंड है, जो उधार मांग कर लाई थी वो रियल डायमंड का नहीं था भाई। Matilda borrowed a necklace of artificial diamond, हाँ आर्टिफिशियल डायमंड का था, and her and return a necklace of artificial का रिटर्न की नहीं, वो तो लाई थी मतलब आर्टिफिशियल का, मतलब आर्टिफिशियल डायमंड का, यानी नकली हीरे का एक तरह से बोल सकते हैं, और वो जानती थी कि ये असली हीरे का है, और फिर उसके द्वारा खो गया तो फिर उसने असली हीरे का अपने दोस्त को दिया, ठीक। तो चलो, तो मटिल्डा बॉरोड यानी उधार लाई a necklace of artificial diamond, artificial diamond का लाई, and return a necklace of real diamond, और रियल डायमंड यानी असली डायमंड का उसने रिटर्न किया था। चलो आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन उन्नीस के बाद बीस नंबर है कि नंबरदन रामलाल हैड सेवन चिल्ड्रेन, और यहाँ पे दिया ऑप्शन की two son and five daughters, three sons and okay. चलो आपका ऑप्शन इसमें दिया है, अब इसमें से सही क्या होगा, तो उसके पास three sons and four daughters, यानी तीन पुत्र और चार लड़कियां थी, ठीक है, पुत्रियां थी, ये बी वाला। चलो भाई, तो ये हो गया हम लोग का बीस एमसीक्यू। अब चलो इस बीस एमसीक्यू के बाद अब हम लोग डायरेक्ट चलते हैं जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है इन पे, और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका हम लोग सॉल्व करते हैं मेरे भाई, ठीक है। बाकी आपको एक बार फिर कहूँगा, आपको एक बार सब्जेक्टिव क्वेश्चन सारा का सारा मैं दिखा दूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये सारा का सारा पहले से ही लिख रखा है। तो भाई इसके आपको मतलब रिवीजन के लिए इसको पहले तो याद करना पड़ेगा, उसके लिए रिवीजन के लिए आपके पास पीडीएफ होना चाहिए। तो पीडीएफ भाई आप ज्वाइन कर सकते हो लक्ष्य बैच मात्र निन्यानवे रुपये में ऐप पे, ठीक, जिसमें आपको सारे सेटों का 2023 के और साथ में जो बोर्ड ने जारी किया है उसका भी, और मैं अपनी तरफ से जो बनाऊंगा वो भी, सब कुछ और सबका टेस्ट भी मिल जाएगा मात्र निन्यानवे रुपये में हमारी ऐप पे, ठीक। ऐप पे आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हो, या पेमेंट करने पे दिक्कत है कोई भी तो वहाँ पे क्यूआर कोड भी दिया गया है, किसी दुकान उकान से भी पेमेंट करा सकते हो, या फिर आप कोई भी समस्या आ रही है तो इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हो वहाँ पेमेंट करने में, ठीक है मेरे भाई। चलो तो चलो अब हम लोग ये आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं।
हाँ जी, तो चलो अब हम लोग ये पार्ट जो बी है इसको करते हैं। तो देखो पार्ट बी में सबसे जो पहला सेक्शन रहेगा वो रीडिंग सेक्शन, अलग-अलग सेक्शन में बटा होगा, रीडिंग, राइटिंग, ग्रामर, इस तरह, ठीक। तो चलो रीडिंग वाला सेक्शन सबसे पहले करते हैं। और जो इसमें पहला प्रश्न है आप लोग देख सकते हो, इसमें एक ये अनसीन पैसेज आपको दिया रहेगा, read the following passage and answer the question that follow. Okay, मतलब यहाँ पे एक अनसीन पैसेज दिया रहेगा, आपके बुक से नहीं होगा, और इस पैसेज से आप लोग का यहाँ पे तीन नहीं चार एमसीक्यू, माफ करना एमसीक्यू बोल रहा हूँ, वो उधर का याद है, चार थे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहेगा, ठीक है, जिसमें से तीन आपके दो दो मार्क वाले रहेंगे और एक आपका एक मार्क का रहेगा, यानी सात मार्क इस पैसेज से आपको मिलेगा भाई, ठीक। और यह पैसेज आपके बुक से नहीं होगा, बुक से अलग होगा, ठीक है। चलो इसीलिए तो अनसीन पैसेज बोला जाता है, यानी बिना पढ़ा हुआ, ठीक है। तो चलो इसको हम लोग करते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। जैसा कि मैं आपको रूल हर वीडियो में बताता हूं पैसेज में कि आप पैसेज को पढ़ने से पहले क्वेश्चन पढ़ लो कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन यहाँ पूछा जा रहा है पहला इसमें कि why do we sometime envy rich people, मतलब हम कुछ समय यानी वही मतलब कभी कभी या रिच पीपुल से आ, क्यों इनवे करते हैं, इनवे मीन्स ईर्ष्या करते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है कि what is the first thing that works give us. Okay, जो पहली थिंग है वह क्या है जो हमें वर्क्स यानी काम देता है। भाई काम हमें अपना सेल्फ रिस्पेक्ट देता है। देखे होगे सोसाइटी में कोई मतलब <laughs> इस समय बेरोजगारों की स्थिति देख ही रहे हो, आ, तुम रील्स बहुत देखते हो सब, तो बेरोजगारों की स्थिति देखते ही हो, कोई इज्जत नहीं, ठीक। चलो ये सी वाला है कि who develop the best character. Okay, क्या डेवलप करता है बेस्ट कैरेक्टर। ओके, उसके बाद आ, ओके देखो यहीं पे कैरेक्टर है तो इसका आंसर मिल जाएगा। बिना पढ़े हुए मैं आपको बताऊंगा कि मान लो आपको, चूंकि आप में से किसी को भी मैं जानता हूं अधिकांश बच्चों को ये जो पैसेज दिया रहेगा इसका अर्थ निकालने नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा भी आपको पढ़ने आ रहा है और अर्थ निकालने आ रहा है ना, तो आप आसानी से इसका आंसर निकाल लोगे। कैसे अभी बताऊंगा। और थर्ड वाला, थर्ड के बाद फोर्थ वाला है कि what is the opposite okay of the man who works, give only one word. Okay, man who works यानी आदमी जो काम करता है उसका अपोजिट क्या है भाई, वह आदमी जो काम ना करे, एक तरह से आलसी आदमी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। चलो तो इन दोनों क्वेश्चन का तो यहीं पे आंसर है। देखो यहाँ पे man who works, man who works, देखो यहाँ पे आप मैच करो कि कहाँ ये मिल रहा है, ठीक। तो चलो सबका आंसर देखते हैं बारी बारी से। पहले ये दोनों क्वेश्चन का ही हम आंसर देख लेते हैं क्योंकि यहीं पे मिल गया है। देखो कैरेक्टर यहाँ पे है, who develop the best character, सौरभ एक तरह से बोल सकते हैं कि बेस्ट कैरेक्टर क्या, मतलब कौन डेवलप करता है भाई। तो यहाँ पे है कि इट इज़ द मैन, मतलब यह it is the man who works, मतलब वह आदमी एक तरह से जो अपना मतलब काम अच्छे से करता है बोल सकते हैं। नॉट दी आइडिया, आलसी नहीं होता है। ओके, not the idea यानी uh, इसका हम बोल सकते हैं कि मैन हू वर्क्स यानी जो आदमी काम करता है उसका विपरीत हो जाएगा आइडिया, जो काम नहीं करता है, एक तरह से यानी आलसी आदमी। तो इसका तो what is opposite of the मैन who works, तो इसका एक तरह से एक शब्द में इसका आंसर देना है तो केवल आप आइडिया ये शब्द लिख दो आलसी, एक नंबर आपको मिल गया। Okay, that as a rule develop the best character. Okay, मतलब यह रूल जो है वह बेस्ट कैरेक्टर मतलब एक तरह से देता है। तो चलो एक तरह से आ, ये इसका आंसर हो सकता है यहाँ पे भी, लेकिन चलो पहले हम यहाँ से इसका ये क्योंकि दो दो मार्क वाले तो इनको शुरू से देखते हैं। Why do we sometime envy rich people, हम आ, जो रिच पीपुल है उनसे कभी कभी एक तरह से ईर्ष्या क्यों करते हैं। तो यहाँ देखो पहले ही लाइन देखो क्या लिखा है कि वी समटाइम थिंक, हम कुछ समय सोचते हैं कि, यानी वही सोचते हैं कि that it would be very nice to have have nice to have no work to do. Okay, मतलब वो कहने का मतलब कि हम कभी कभी सोचते हैं कि यार हमारे पास काम कुछ करने को नहीं होता तो कितना अच्छा होता है। ये हम, मैं तो खुद सोचता हूँ, आप सोचते हो कभी कभी काम करते करते थक जाते होगे तो सोचते हो कि यार ये काम वाम का झंझट नहीं होता तो कितना अच्छा होता है। तो वही कह रहा है कि हम कभी कभी सोच कभी कभी सोचते हैं कि हमारे पास काम नहीं होता तो कितना अच्छा होता। How do we envy rich people who have not to work for their living but can do just what. Okay, मतलब कहने का मतलब कि जो रिच पीपुल हैं उनसे हम कैसे ना ईर्ष्या करें, उनके पास आ, मतलब करने को कुछ नहीं होता है फिर भी आ, okay work for their living. Okay, मतलब उनके मतलब लिविंग के लिए कोई वर्क नहीं होता है तो हम उनसे ईर्ष्या क्यों ना करें। But what they please all the year, फिर भी वो मतलब पूरे साल तक खुश रहते हैं तो हम उनसे ईर्ष्या क्यों ना करें। चलो मान लो इसका अर्थ आप नहीं जानते हो, ठीक है, आपको थोड़ा थोड़ा ये पढ़ने आ रहा है, थोड़ा थोड़ा अर्थ जानते हो, तो कैसे कैसे इसका मतलब मतलब क्वेश्चन का आंसर ढूंढोगे। जैसे ये पहला क्वेश्चन था यहाँ पे कि why do we sometime envy rich people, हम मतलब रिच पीपुल से इनवे क्यों करते हैं, ईर्ष्या क्यों करते हैं। तो भाई क्योंकि उनके पास काम नहीं होता है, पहला चीज़ तो, फिर भी वो पूरे साल खुश रहते हैं, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे देख सकते हो कि वी इनवे रिच पीपुल, ठीक है, who have not to work for their living but can do just what, यानी जो चाहे वो जो वो कर सकते हैं, ठीक है। They please all the year all the year round, यानी पूरे साल वो खुश रहते हैं। तो इसका लिख दो ऐसे ऐसे देखो यहाँ लिखा गया है कि वी इनवे रिच पीपुल, ये क्वेश्चन में से ही निकाला गया है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया ना कि why do we sometime envy rich people, तो लिख दो कि वी इनवे रिच पीपुल या we sometime envy rich people, हम कुछ समय जो रिच पीपुल होते हैं, धनी आदमी होते हैं, उनसे क्या करते हैं, ईर्ष्या करते हैं। Because, because लगा दो बीच में क्योंकि, और बस because लगाने के बाद यहाँ से लिख दो जो ये लिखा गया है यहाँ पे, आ, देखो यहाँ पे लिखा गया है ना कि who have not to work for their living but can do just what they please all the year. Okay, तो ऐसे लगा दो आप। तो देखो यहाँ पे लिखा गया है कि we envy rich people because, क्योंकि they have not to work for their living but can do just what they please all the year. यानी कहने का मतलब कि उनके पास आ, मतलब लिविंग के लिए कुछ नहीं करना पड़ता है और वो पूरे साल भर खुश रहते हैं एक तरह से। तो ये पहले का आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, सेकेंड क्वेश्चन देखो, what is the first thing what okay what is the first thing that work give us. Okay, मतलब फर्स्ट थिंग क्या है जो हमें जो वर्क काम देता है। तो भाई भाई एक तो भाई काम करेंगे तो पैसा आएगा तो हैप्पीनेस देगा और एक तरह से वो हमारे कैरेक्टर को भी बिल्ड करेगा। तो देखो यहाँ पे इधर शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं, देखो ये कहीं लौक रहा है, कहीं आपको दिखाई दे रहा है काम। देखो आ, देखो यहाँ पे है work, the first thing, okay the first thing does for us is to give us happiness. Okay, मतलब जो वर्क है हमें हैप्पीनेस देता है। The work give us self respect, देख रहे हो ये यहाँ पे। तो यहाँ हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि what is the first things that work give us, तो लिख दोगे कि the first thing that work give us, आगे लगा दोगे इज है, क्या है, हैप्पीनेस एंड सेल्फ रिस्पेक्ट, ऐसे लिख दोगे आपका काम हो गया। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, ओके मैंने थोड़ा अलग साइड से लिखा है कि happiness and self respect are the first things that the work give us, okay gives us. तो कैसे भी लिख सकते हो, वो आपका मन, इसको लिखोगे तो कई प्रकार से आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे इस तरह से लिखा गया है और अभी मैंने जो बताया वो अलग तरीके से बताया अभी, तो वो अलग अलग आप तरीकों से लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि जैसे यहाँ पे लिखा गया ऐसे ही लिखोगे। आगे चलो यहाँ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या था कि who develop the best character. Okay, who develop the best character, क्या बेस्ट कैरेक्टर मतलब डेवलप करता है। तो देखो यहीं पे हमने पढ़ा था that as a rule develop the best character, क्या कि it is the man who works not the idea that as a rule develop the best character. मतलब इट इज द मैन, मतलब एक आदमी जो काम करता है आलसी नहीं होता है, दैट एज अ रूल, और यह उसका रूल होता है, वह क्या करता है कि बेस्ट कैरेक्टर एक तरह से डेवलप करता है, हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कैसे लिखा गया है कि the man who works not the idea that as a rule develops the best character. देख रहे हो, सिंपल यही उठाकर लिख दिया जाता है। आगे देखो, ओके इसको तो हमने कर लिया है, चलो ये हम लोग का हो गया। ये हम लोग का क्या था, अनसीन पैसेज था, जो डीआई वाले पेपर सेट में पूछा गया था 2023 के बोर्ड एग्जाम में। पीछे भी ये पूछा पूछा जा चुका है, क्योंकि प्रीवियस ईयर से ही ये मतलब सारे क्वेश्चन अधिकांश आते हैं आपके एग्जाम में, तो प्रीवियस ईयर लगाना जरूरी है मेरे भाई। चलो अगला क्वेश्चन। अब देखो रीडिंग के बाद राइटिंग सेक्शन आता है और फर्स्ट के बाद ये सेकेंड नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या है, इसमें क्वेश्चन है कि यहाँ पे आप लेटर लिखो। ये दिया गया टॉपिक है कि write a letter to your friend to invite him या हर। भाई आपका फ्रेंड हिम यानी हिम हर यानी वो महिला भी हो सकती है या फिर पुरुष भी हो सकता है, तो इसलिए हिम हर लिखा है। To attend your elder sister marriage. Okay, आपकी एल्डर सिस्टर की मैरिज है, उसको अटेंड करने के लिए आपको पत्र लिखना है भाई, लेटर लिखना है अपने फ्रेंड को। चार मार्क का प्रश्न है। चलो अब ये आप लिखो, अथवा यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कि आप क्या लिखो, एप्लीकेशन लिखो। आपके एग्जाम में हर एक पेपर सेट में ऐसा रहेगा, एक यहाँ पे लेटर दिया रहेगा, यहाँ पे एप्लीकेशन दिया रहेगा, बीच में और रहेगा, तो आप लेटर लिखो या एप्लीकेशन लिखो। यहाँ पे चलो मैं दोनों टॉपिक पे बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम लोग लेटर लिखते हैं, उसके बाद हम लोग एप्लीकेशन लिखेंगे। एप्लीकेशन किस चीज़ पे लिखना है कि write an application to the principal of your college that the college library is lacking its function. Okay, college library पे लिखना है जो मतलब अपने फंक्शन से लैकिंग, मतलब मतलब एक तरह से उसमें फंक्शन की कमी है एक तरह से। चलो लिखते हैं। सबसे पहले हम लोग ये एल्डर सिस्टर पे हम लोग लेटर देखते हैं। देखो यहाँ पे लिखा गया है, मैं आपको बता देता हूँ, एक मिनट। देखो आप जो भी है यहाँ पे आप सबसे पहले क्या करोगे कि इसका ऊपर मान लो थोड़ा एड्रेस टाइप का लिखोगे, राइट राइटिंग सेक्शन, ये क्वेश्चन नंबर दो है, ठीक। क्या लिखोगे भाई, किसको लिख रहे हो, अपने फ्रेंड को लिख रहे हो, तो फ्रेंड का ऊपर सबसे पहले एड्रेस थोड़ा लिख दो कि फ्लैट नंबर अपने हिसाब से ये बनाकर, ठीक है, फ्लैट नंबर साठ सरोजनी नगर, लखनऊ, उत्तर प्रदेश, और यहीं पे डेट लिख दो जिस डेट को लिख रहे हो। अब देखो यहाँ पे छः तीन दो हज़ार चौबीस एग्जाम्पल के तौर पे मैंने लिखा है, ठीक है। आप यहाँ पे जिस दिन लिख रहे हो उस दिन का डेट लिख दो। अब कहोगे कि आपने दो हज़ार चौबीस में भी लिख दिया है फ्यूचर में, भाई अरे यार एक मिनट, लिखने को तो कुछ भी आप लिख सकते हो मेरे भाई, ठीक है।
Disconnected.
आ, लिखने को तो आप यहाँ दो हज़ार पच्चीस दो हज़ार छब्बीस कुछ भी लिख सकते हो, ये तो मैंने एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे ही लिखा है, ठीक है। कितने ये लिखा हूँ ना, तो एक आई थिंक कोई लड़का था मैसेज किया था लीजेंड, भाई <laughs> गजब हाल है। चलो छोड़ो, यहाँ पे आप मतलब जिस दिन लिखना वो डेट लिख देना और उसके बाद लिखना डियर राकेश, या किसी को भी जिसको लिख रहे हो आप, यहाँ पे उसका नाम डियर राकेश, डियर निधि, जो जिसको भी लिख रहे हो, ठीक। उसके बाद लिखोगे उसके नीचे, और देख यहाँ पे देखो डियर राकेश लिख दिए, तो उसके बाद नीचे लिखना तो यहाँ से नहीं, थोड़ा यहाँ से लिखना, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करना, फिर अगली लाइन से यहाँ से कर लेना। ये थोड़ा रूल होता है कि थोड़ा ये लिखा होता है उसको इधर से छोड़कर लिखो पहली लाइन, ठीक। अब, अब आपको क्या लिखना है यहाँ पे, कैसे लिखना है देखो, लिखोगे यहाँ पे कि I hope you are doing well, मैं आशा करता हूँ तुम अच्छी कर रही होगी, ये अच्छी होगी, ठीक है। I wanted to inform you, मैं तुमको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ, ठीक है।
You okay inform करना चाहता हूँ, I have, I hope you are doing well, मैं आशा करता हूँ तुम अच्छे होगे, ठीक है, या तुम अच्छी होगी। क्लियर किसको लिख रहे हो वो डिपेंड करता है, ठीक। यहाँ पे राकेश को हम लिख रहे हैं तो अच्छा होगा बोलेंगे, ठीक। तो hi I hope you are doing well, मैं आशा करता हूँ तुम अच्छे होगे या अच्छा कर रहे होगे। I wanted to inform you, मैं तुमको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ दैट की I have good news, मेरे पास एक अच्छी खबर है। Which is जो है, which is जो है दैट की my elder sister is getting married soon, मेरी जो एल्डर सिस्टर है उसकी शादी जल्द होने वाली है। And I want to invite you, और मैं तुमको इनवाइट करना चाहता हूँ <laughs> टू दी वेडिंग, यानी शादी के लिए एक तरह से, या शादी में। क्लियर मेरे भाई? तो देखो ये पहली एक तरह से इस तरह लिख दोगे पहली लाइन, ठीक। उसके बाद क्या लिखोगे, उसके बाद लिखोगे ये देखो हमने, मैंने ना ये अपने हिसाब से बनाकर लिखा हुआ है, ठीक है। आप इसको कहीं किसी बुक में, किसी क्वेश्चन बैंक में ये नहीं पाओगे मेरे भाई, ठीक। चलो आगे देखते हैं। आगे लिखोगे कि the wedding will be on the twelfth of May, okay, मतलब जो वेडिंग होगी, शादी होगी, वो ट्वेल्थ ऑफ मई यानी बारह मई को होगी। And I hope you and your family will be able to attend it, और मैं आशा करता हूँ कि मतलब तुम और तुम्हारी फैमिली इसको उप, मतलब अटेंड करेंगे, उपस्थित होंगे उसमें। It is such a joyful occasion for all of us, यह हमारे लिए या हम सबके लिए, it is such as a joyful यानी खुशीपूर्ण, खुशी से भरा हुआ ओकेजन है, ठीक है। तो यह हम सबके लिए खुशी से भरा एक तरह से ओकेजन है। क्लियर मेरे भाई? चलो आगे लिखोगे कि आई आई होप, मैं आशा करता हूँ, you will be clearing your all works, आप अपना सभी काम क्लियर कर रहे होगे, ठीक। सो इसलिए, या कर लिए होगे, सो इसलिए that you are free on the day, on that day, इसलिए तुम उस दिन फ्री ही होगे, ठीक है, फ्री रहोगे। प्लीज प्लीज रिप्लाई, कृपया मुझे उत्तर देना, whether you will be attending और not, okay, मतलब तुम इस शादी को अटेंड कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। I and our friends are hoping you will join us, okay, मतलब मैं और हमारे जो भी फ्रेंड हैं वो आशा कर रहे होंगे कि तुम क्या करोगे, या आशा करते हैं कि तुम ये शादी ज्वाइन करोगे, ये मैरिज ज्वाइन करोगे। तो इस तरह से आप लिख सकते हो मेरे भाई, बेस्ट ये चीज़ है, आप लिखोगे तो आपको फुल मार्क चार मार्क मिल जाएगा, ठीक। और सिस्टर मैरिज पे तो आता ही आता है, आप सब लोग जानते हो। सिस्टर मैरिज आ जाए या फिर यहाँ पे ब्रदर मैरिज आ जाए, सिंपल तो जहाँ हम लोग सिस्टर लिख रहे थे यहाँ पे सिस्टर, वहाँ पे हम लोग केवल ब्रदर चेंज कर देंगे, ब्रदर लिख देंगे, ठीक है।
बस। तो यहाँ पे आपके एग्जाम में सिस्टर के मैरिज पे आ जाए, ब्रदर के मैरिज पे आ जाए, यही आप यही लिखोगे। बस यहाँ सिस्टर के जगह पे जहाँ जहाँ लिखा है आप ब्रदर कर दोगे, और सिस्टर या ब्रदर पे ऐसे मतलब शादी अटेंड करने के लिए लेटर लिखने को आता ही है, तो याद कर लेना, ठीक। चलो आगे चलते हैं। और यहाँ पे अंत में लिख देना कि योर फ्रेंड, यानी आपका दोस्त, और आपका नाम चूंकि एग्जाम में लिखना अलाउ नहीं होता है तो यहाँ पे आप एक्स वाई जेड कर देना, ठीक, एक्स वाई जेड लिख दोगे, सिंपल। चलो आगे चलते हैं। अब देखो इसमें और वाला करते हैं, ये एप्लीकेशन भी हम कर लेते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में हो सकता है किसी के पेपर सेट में ये मतलब फंस जाए और किसी के पेपर सेट में ना फंसे, तो ये भी लिख लेते हैं भाई, किसी के पेपर सेट में मान लो ये नहीं फंसता है तो ये फंस जाए, तो इसलिए चलो मैं दोनों बता देता हूँ, बाकी आप याद कर लेना। चलो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो का और यानी अथवा वाला, ये क्या है, इस पे हमें लैकिंग ऑफ लाइब्रेरी के लिए क्या लिखना है, पत्र पत्र सॉरी एप्लीकेशन लिखना है, ठीक। तो चलो लिखोगे टू द प्रिंसिपल, अब यहाँ पे स्कूल का नाम लिख दोगे, अमर शहीद भगत सिंह इंटर कॉलेज लखनऊ, या जो भी नाम हो आप अपने हिसाब से लिख दोगे। यहाँ पे लिख दो मैडम या सर, ठीक है। और लिखोगे कि most respectfully, most respectfully I book I beg to say that college library, I beg to say that the college library is lacking of its function, यानी वही कि कॉलेज लाइब्रेरी क्या है, मैं आपके से विनम्रतापूर्वक निवेदन करता हूँ कि जो कॉलेज लाइब्रेरी है अपने फंक्शन से लैक कर रही है, यानी उसमें कमी है। इन आवर कॉलेज, हमारे कॉलेज में library, in our college library, हमारे कॉलेज लाइब्रेरी में most books related to our new pattern, हमारे नए पैटर्न पे आधारित, most books related to our new pattern, यानी हमारे न्यू पैटर्न पे आधारित बहुत सारी किताबें आर नॉट अवेलेबल, अवेलेबल नहीं है। And our exam will be held next month, और हमारा जो एग्जाम है अगले महीने होने वाला है। अपार्ट फ्रॉम दिस, यानी इसके साथ साथ there is also a shortage of chairs and tables, और इसके साथ साथ यानी जो बुक है उसके साथ साथ आ, क्या है कि शॉर्टेज ऑफ चेयर, लैकिंग के लिए यानी कमी के लिए ही तो लिखना था, तो यहाँ देखो शॉर्टेज ऑफ बुक, बुक का तो शॉर्टेज है ही भाई, है ही नहीं, और शॉर्टेज ऑफ चेयर, चेयर का भी शॉर्टेज है, टेबल्स का भी शॉर्टेज है, तो वही यहाँ पे लिख किया कि कमी है। अपार्ट फ्रॉम दिस यानी वही अपार्ट फ्रॉम दिस यानी जो हमने इसके साथ साथ, यानी किसके साथ साथ, बुक के साथ साथ, there is also shortage of chair and tables, chair और टेबल की भी कमी है। आगे लिख दोगे अंत में कि I request you please provide all things related to library, मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि लाइब्रेरी से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उनको आप प्रोवाइड करें। तो देखो भाई इतने में ये कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। आप आई, I think अगर क्वेश्चन बैंक में देखोगे, बुक में देखोगे, इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, ऐसे वर्ड लिखे हुए हैं कि आपको याद भी नहीं होंगे। यहाँ अर्थ सहित मैं आपको अच्छे से बता दिया, आप आसानी से याद कर लो और लिख दो। और अंत में नीचे ये लिख देना कि और ऑबीडिएंटली एक्स वाई जेड और क्लास जो भी हो, यहाँ पे क्लास टेन है तो क्लास टेन लिख दो, दस ऐसे भी लिख सकते हो, रोमन अंक भी, भी लिख सकते हो। और यहाँ पे इधर या इधर भी कहीं भी डेट डाल दो, डेटेड, जिस डेट को आप लोग लिख रहे हो, बाईस पाँच दो हज़ार तेईस यहाँ पे लिखा गया है, ठीक। चलो बाकी आप जिस दिन आपका चार को ना इंग्लिश का पेपर है तो भाई चार को देना पेपर, तो यहाँ पे हाँ जीरो चार जीरो तीन चौबीस लिख देना, सिंपल। चलो आगे चलते हैं। अब देखो ये तो हम लोग का क्या हो गया, दूसरा क्वेश्चन राइटिंग सेक्शन में, और तीसरा क्वेश्चन ही राइटिंग सेक्शन में होता है। इसमें आपको क्या करना होता है, यहाँ पर तो आपका लेटर या फिर एप्लीकेशन होता है, यहाँ पे आपको की तो रिपोर्ट लिखना होगा दिए गए टॉपिक पे, या फिर आपको आ, दिए गए टॉपिक पे क्या लिखना होगा, आर्टिकल लिखना होगा। आ, वो आर्टिकल देखो यहाँ पे है, ठीक। तो चलो हम लोग रिपोर्ट भी देखते हैं, आर्टिकल देखते हैं। और रिपोर्ट यहाँ दो टॉपिक पे मैं आपको क्लियर कराने वाला हूँ। रिपोर्ट क्या दिया है यहाँ पे देखो, राइट और रिपोर्ट, और ये छः मार्क का होता है मेरे भाई, ये कितने मार्क का, देखो ये छः मार्क का होता है। ये तो आपका चार मार्क का हो गया, क्योंकि इसमें तो छोटी चीज़ें हैं, छोटा भाई एप्लीकेशन लिखो या लेटर लिखो वो छोटा होगा, और ये थोड़ा बड़ा होता है आपका रिपोर्ट। देखो अस्सी से सौ शब्द में कम से कम, ठीक। चलो तो इसको लिखते हैं। सबसे पहले रिपोर्ट लिखना है, write a report on the science exhibition. देखो साइंस एग्जीबिशन पे हमें रिपोर्ट लिखना है in your college in about eighty to hundred words, यानी अस्सी से सौ शब्दों में आपको साइंस एग्जीबिशन पे रिपोर्ट लिखना है। और सबसे अच्छी बात होती है कि इसमें हिंट आपको दिया रहता है, मतलब मीन्स आप इस हिंट का उपयोग कर कर लिख सकते हो। बाकी आप बिना हिंट का ही भी लिख सकते हो, लेकिन इस हिंट का उपयोग कर कर लिखोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको सोचना नहीं पड़ेगा, टाइम नहीं लगेगा। तो चलो आ, देखो जैसे हिंट में दिया कि डेट, मतलब डेट इसी हिंट का उपयोग कर कर मैंने लिखा हुआ है। जैसे आपका डेट कब, मतलब किस डेट को ऑर्गेनाइज हुआ craft exhibition, sorry craft exhibition नहीं, साइंस एग्जीबिशन, ठीक, साइंस एग्जीबिशन, इसका इनॉग्रेशन, मॉडल एग्जीबिशन यानी एग्जीबिशन में आ, मतलब मॉडल क्या थे, ठीक है, जैसे मॉडल्स लड़के बना कर लाए होंगे भाई, वो gathering, overall impression and experience. चलो तो यहाँ पे चलो ये तो ठीक है, आप इसका उपयोग कर कर लिख सकते हो। बाकी देखो मैंने कैसे लिखा हुआ है यहाँ पे देखो। और दो चीज़ें आती है इंपॉर्टेंट, एक तो आपका साइंस एग्जीबिशन जो ये आपका दिया है टॉपिक साइंस एग्जीबिशन भाई, और एक आपका बस यहाँ क्राफ्ट जोड़ लो, क्राफ्ट एग्जीबिशन, ठीक, क्राफ्ट एग्जीबिशन। अब देखो इसमें जहाँ जहाँ मैंने साइंस लिखा है वहाँ वहाँ केवल आप अगर आपके क्राफ्ट एग्जीबिशन पे आ जाए तो साइंस के जगह पे साइंस को हटाकर क्राफ्ट कर देना, सिंपल, आपका वो क्राफ्ट एग्जीबिशन पे भी हो जाएगा। 2023 के ही शायद डीएच वाले पेपर में क्राफ्ट एग्जीबिशन पे आया था, मुझे याद नहीं, लेकिन किसी न किसी पेपर सेट में आया था 2023 में, और ये साइंस एग्जीबिशन पे आया है यहाँ पे। तो मैंने दोनों को ऐसे लिखा है ना, जानबूझकर ऐसा मैंने किया है कि आपको ज़्यादा याद ना करना पड़े, ठीक है। तो आप इस एक याद कर लो तो दूसरा ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा, क्योंकि केवल साइंस को हटाना है, ठीक। और कुछ और चीज़ें यहाँ पे हटानी थी अंत में, आ, ओके, यहाँ पे साइंस है, चलो मैं बता दूंगा इसको, मैं आपको मतलब चलो लिखा मतलब इसको समझाता हूँ अच्छे से, बता भी दूंगा कि क्या क्या आपको हटाना है। देखो ऑन ट्वेंटी जनवरी two thousand twenty three, यहाँ पे कोई भी डेट लिख सकते हो, जैसा कि हमें हिंट में दिया था कि पहले डेट भी लिखो, ठीक है। चलो तो डेट हमने ऐसे लिख लिया है कि ऑन ट्वेंटी जनवरी two thousand twenty three, आप यहाँ कोई भी डेट आप डाल सकते हो, ऐसा नहीं कि बीस जनवरी ही डालना है आपको, ठीक। चलो our school organised, हमारा हमारा स्कूल जो है ऑर्गेनाइज्ड किया और साइंस एग्जीबिशन, एक साइंस एग्जीबिशन यानी विज्ञान प्रदर्शनी नहीं होता है, आप देखे होंगे खासकर ये इंग्लिश मीडियम वाले स्कूलों में बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं। साइंस एग्जीबिशन मतलब इसमें बच्चे साइंस से रिलेटेड मॉडल बनाकर ले जाते हैं और मतलब प्रस्तुत करते हैं, मतलब टीचरों के सामने कोई जेसीबी मशीन बनाकर ले जाता है, कोई बम टाइप की चीज़ें, <laughs> बम तो कोई नहीं बनाकर ले जाता है, मतलब अलग अलग चीज़ें बनाकर ले जाते हैं, कोई बंदूक, कोई कुछ, कोई कुछ, ठीक है। तो वही हुआ। तो on twenty January two thousand twenty three our school organise science exhibition, बीस जनवरी दो हज़ार तेईस को हमारे स्कूल ने साइंस एग्जीबिशन यानी विज्ञान प्रदर्शनी एक तरह से बोल सकते हैं, वो वो ऑर्गेनाइज्ड किया। इसरो चीफ, इसरो चीफ देखो I S R O C H I E F, थोड़ा ये मिट गया है, प्रिंटिंग में दिक्कत है। ISRO chief S Somanath was our chief guest on this beautiful occasion, means इस ब्यूटीफुल ओकेजन पे इसरो चीफ एस सोमनाथ जो थे हमारे चीफ गेस्ट थे। यहाँ पे चीफ गेस्ट के तौर पे और कोई भी नाम लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि ये इसरो मतलब चीफ गेस्ट सोमनाथ, लेकिन साइंस पे लिखना तो भाई ये साइंस से रिलेटेड है तो इसलिए मैंने इनका लिखा हुआ है। ये, ये हम लोग के इसरो है ना, हम लोग के इसके अभी तो मतलब एक तरह से सब समझ सकते हैं बड़े सबसे बड़े अधिकारी हैं, तो इसलिए मैंने इनका नाम यहाँ पे लिख दिया है। चलो तो ISRO chief Som ISRO chief S Somanath was our chief guest on this beautiful occasion. आगे लिखोगे कि दी प्रोग्राम स्टार्टेड, प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट हो गया विथ प्रेयर, यानी प्रेयर से ही, एट नाइन ए एम, यानी सुबह प्रेयर से, यानी कहने का मतलब कि वही प्रेयर के बाद तुरंत स्टार्ट हो गया नौ बजे से। The principal and all teachers are present at the exhibition, यानी जो टीचर्स थे सारे के सारे और जो प्रिंसिपल थे वो सभी के सभी एग्जीबिशन में क्या थे, प्रेजेंट थे, उपस्थित थे।
The exhibition was open to the students from others school as well, यानी कहने का मतलब कि जो एग्जीबिशन था ना वो दूसरे स्कूल के बच्चों के लिए भी ओपन था, मतलब उसमें दूसरे स्कूल के भी बच्चे आ सकते हैं। ऐसे तो साइंस मतलब एग्जीबिशन होता है अपने ही बच्चों के स्कूल, मतलब जो भी स्कूल के बच्चे हैं उनके लिए, लेकिन यहाँ पे ऐसे मैंने लिख दिया है कि दूसरे स्कूल के भी वो उसमें मतलब अटेंड कर सकते हैं। बाकी इस लाइन को अगर ना भी लिखो तो काम चल जाएगा, ठीक है। अब देखो इसके आगे लिखोगे कि it was a modelling competition. क्या था? It was a modelling competition. एक यह क्या था? मॉडलिंग कंपटीशन था, या मॉडलिंग यहाँ पे कंपटीशन की जगह एग्जीबिशन कर दो, यह एक मॉडलिंग एग्जीबिशन था। बेस्ड ऑन साइंस, यानी किस पे आधारित? साइंस पे आधारित। अब देखो यहीं पे आप साइंस की जगह पे आप अगर मतलब क्राफ्ट एग्जीबिशन पे लिखते हो तो क्राफ्ट कर देना, बेस्ड ऑन क्राफ्ट एग्जीबिशन, ठीक है। Related equipments. It was a modelling competition या modelling exhibition based on science related equipments, ठीक। Many student had made different type of models, यानी बहुत सारे स्टूडेंट डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉडल बनाए हुए थे। I had made a model of rocket, मैंने एक रॉकेट का क्या बनाया था? मॉडल बनाया था। इन द एंड, अंत में, all the teachers and chief guest examined all the models and declared me the winner, यानी अंत में सभी टीचर और जो भी चीफ गेस्ट थे उन्होंने मतलब एग्जामिन किया, यानी वही जांच किया, देखा क्या सभी के सभी मॉडल को, और मुझे विनर डिक्लेयर किया। एंड then, और उसके बाद ऑनर्ड मी, और उसके बाद मुझे सम्मानित किए। आफ्टर that, इसके बाद आवर चीफ गेस्ट, यानी हमारे जो भी चीफ गेस्ट थे, आप लिख भी सकते हो कि our chief guest S Somnath gave a motivational speech, एक मोटिवेशनल स्पीच दिए on the importance of science. अब देखो on the importance of science, अब यहाँ पे अब अगर क्राफ्ट एग्जीबिशन पे लिख रहे हो तो लिख दोगे on the importance of craft exhibition, या यहाँ पे लिख सकते हो ये भी साइंस एग्जीबिशन, साइंस यहाँ पे लिखा गया है तो साइंस एग्जीबिशन पे लिख रहे हो तो साइंस एग्जीबिशन, ठीक, कि on the importance of science exhibition, या क्राफ्ट एग्जीबिशन पे लिख रहे हो तो on the importance of craft exhibition, समझ गए। तो आप थोड़ा थोड़ा इसमें चेंज कर कर एक याद कर रहे हो तो एक दूसरे क्राफ्ट एग्जीबिशन पे भी याद हो जा रहा है, तो दो टॉपिक आपका यहाँ पे क्लियर हो गया। और मैंने अच्छे से इसका अर्थ भी बता दिया, समझा दिया आपको। आप बुक में देखोगे कि क्वेश्चन बैंक में देखोगे इतना बड़ा दिया हुआ है, ये बहुत बड़ा बड़ा, आपको याद भी जल्द नहीं होगा। तो चलो इसमें ऐसे वर्ड भी मैंने लिखा है कि जो आपसे रिलेटेड है, आसानी से याद हो जाएंगे, तो इसको याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। दो टॉपिक पे क्लियर मैं करा दिया, क्राफ्ट एग्जीबिशन, साइंस एग्जीबिशन। अगला देखते हैं, अगला इसमें जो अथवा वाला था और वाला, यहाँ पे देखो क्या था आर्टिकल। अब आर्टिकल में किस टॉपिक पे लिखना है, तो देखो दिया है कि आपको usage and misuses of a mobile phone, यानी मोबाइल फ़ोन का यूज और मिसयूज पे आपको लिखना है अस्सी से सौ शब्दों में क्या आर्टिकल। और ये आपको इसमें भी आपको हिंट दे दिया है कि फ़ोन कॉन्टैक्ट्स पे, गूगल सर्चेज पे, इंटरटेनमेंट, मतलब ये सब उपयोग कर सकते हो आप हिंट के तौर पे, मतलब इस इन, इन टॉपिक पे लिख सकते हो। बाकी अपने हिसाब से भी बना सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं का यूज कर कर आपको लिखना है। तो चलो हम लोग लिखते हैं। ट्वेल्थ में क्या होता है कि देखो क्लास ट्वेल्थ में ना ये हिंट नहीं दिया होता है तो थोड़ा कठिन हो जाता है। टेंथ में हिंट दिया रहता है तो ये थोड़ा लिखना आसान हो जाता है, क्योंकि इनका आप अपने दिमाग से आइडिया, गूगल सर्च, तो गूगल सर्च का यूज कैसे मतलब अच्छे तरीके से हो सकता है, कैसे इसका बुरे तरीके से, क्योंकि यहाँ मिसयूज भी हमें मतलब दिया है। तो मोबाइल फ़ोन का यूज कर कर हम गूगल सर्चेज में किस तरह से मिसयूज चीज कर सकते हैं और किस तरह से इस चीज़ों का यूज कर सकते हैं वो आप लिख सकते हो, तो उससे आइडिया मिल जाती है। तो चलो यहाँ पे आर्टिकल हमने लिखा है usage and misuses of mobile phone. तो चलो सबसे पहले यूजेज ऑफ मोबाइल फ़ोन ऐसे हेडिंग टाइप का डाल देना, इसमें एक दो तीन मैंने कर कर लिखा है। ओके, सबसे पहला फ़ोन कॉन्टैक्ट्स। ओके, मैंने आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, ये हेडिंग ना बनाने की भी जरूरत हो तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो, बाकी हेडिंग बनाकर मैंने लिखा है। चलो फ़ोन कॉन्टैक्ट्स का कैसे यूज किया जाता है, क्योंकि यूजेज में लिखा है, हालांकि इसका मिसयूज भी किया जाता है। चलो तो मिसयूज वाला मैंने नीचे लिखा है, चलो इसको पहले मैं यूजेज वाला देखता हूँ। Usage of mobile phone, usage में मैंने यहाँ चार टॉपिक पे लिखा हुआ है। तो देखो इसमें क्या लिखोगे फ़ोन कॉन्टेक्स्ट में कि वी कैन इजीली कॉल, हम आसानी से कॉल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं और send text message to our phone contacts. हमारे जो भी फ़ोन कॉन्टैक्ट्स में हैं हम उसको आसानी से कॉल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं और टेक्स्ट मैसेज भेज सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक कि वीडियो मैसेज भी भेज सकते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हो कि और सेंड टेक्स्ट और वीडियो मैसेज ऐसे लिख सकते हो। We can also make a video, okay यहाँ पे लिखा ही गया है, we can also make a video call by using internet to our contacts. ठीक है, सिंपल है, मतलब यहाँ पे हम लोग फ़ोन कॉन्टैक्ट्स का यूज कर कर और फ़ोन के माध्यम से, ठीक है, हम लोग किसी को भी क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज, वीडियो कॉल कर सकते हैं। तो ये लिखा गया है इतने में, ठीक है, ठीक है, केवल इतना आप लिख दो, इसमें काम हो जाएगा आपका। तो ये फ़ोन का, फ़ोन के ही माध्यम से तो आप ये सब चीज़ें करते हैं, तो ये फ़ोन का यूजेज हो गया। तो यूजेज ऑफ फ़ोन में हमने ये चीज़ें लिखा है। उसके बाद सेकेंड देखो गूगल सर्चेज का किस तरह हम लोग आ, मतलब यूज कर सकते हैं। ठीक है, चलो अब देखो we can search any information, क्या लिखा है कि we search any information by using Google search engine. We can search any information by using Google search engine. On Google We can search any topic and get more than hundred solution on one topic, यानी हम गूगल पे कोई भी एक टॉपिक सर्च कर सकते हैं और उस पर हम लोग हंड्रेड से ज़्यादा सॉल्यूशन पा सकते हैं। चलो, तो ये भी इसका एक तरह से काफ़ी मतलब मोबाइल फ़ोन का अच्छा यूज है भाई। आज देखो कोई भी जानकारी लेनी हो हम लोग गूगल पे सर्च कर सकते हैं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। पहले क्या होता था, जैसे भाई हम लोग जैसे आर्मी ऑफिसर कैसे बने, आर्मी ऑफिसर कैसे बने, या फिर आ, अभी यूपी पुलिस की भर्ती आई है, यूपी पुलिस का सिलेबस क्या है। तो पहले हम लोग क्या करते थे कि भाई जब हम लोग के पास फ़ोन नहीं था, फ़ोन नहीं था तो हम लोग क्या करते थे, दुकान पे जाते थे, बुक लेते थे, बुक में देखते थे कि यूपी बोर्ड मतलब सॉरी यूपी बोर्ड में <laughs> देखो आ गया यूपी पुलिस का सिलेबस क्या है। लेकिन आज तो हमारे पास फ़ोन है तो कुछ भी सर्च कर सकते हैं, सिंपल है। चलो, तो ये भी फ़ोन का यूज है। इंटरटेनमेंट में हम लोग फ़ोन का कैसे यूज कर सकते हैं, तो इंटरटेनमेंट का भाई आप, आप तो खूब इंटरटेनमेंट ले दे, दे ले रहे हो रील्स देख देख कर। तो चलो, we can get entertainment by using Google search at any time, यानी हम इंटरटेनमेंट ले सकते हैं बाय यूजिंग गूगल सर्च, यानी गूगल सर्च का यूज कर कर, ठीक है, एनी टाइम, किसी भी समय। There are free mobile application that provide entertainment, यहाँ मतलब बहुत सारी एक तरह से बोल सकते हैं कि मोबाइल एप्लीकेशन है, फ्री मोबाइल एप्लीकेशन है जो हमें इंटरटेनमेंट देती है, जैसे यूट्यूब ही है, ठीक है, एक मोबाइल ऐप ही तो है YouTube. Okay, including live streaming, okay, live stream को भी इसमें इंक्लूड करके video calls, music, games and social networking, यानी अलग अलग चीज़ें मैंने लिख दिया कि इन सभी का यूज कर कर हम लोग फ़ोन के द्वारा क्या कर सकते हैं कि इंटरटेनमेंट प्राप्त कर सकते हैं। शॉपिंग में मैंने क्या लिखा है, यूजेज ऑफ, ये सब क्या है, ये मोबाइल की यूजेज ही तो है, तो मोबाइल यूजेज में ये सब चीज़ हमने लिखा है। किस तरह से हम लोग शॉपिंग करते हैं मोबाइल फ़ोन का यूज कर कर, देखो करते ही आज, आज हम लोग, तो उसको भी मैंने यहाँ पे लिख दिया कि today we can shop for any time, sorry any things sitting at home by using phone. Okay, मतलब हम आ, किसी भी समय आज कहीं भी बैठे एक तरह से फ़ोन का यूज कर कर शॉपिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग, फ्लिपकार्ट, अमेजोन। एक मिनट यार, थोड़ा पानी पी लेता हूँ, गला बैठ रहा है। ओके चलो, तो by using mobile phone today we can shop for anything sitting at home by using mobile phone. हम आज शॉप कर सकते हैं एनी थिंग्स, यानी कुछ भी घर पे बैठे हुए मोबाइल फ़ोन की मदद से। There are many things which are not available in local market, बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोकल मार्केट में अवेलेबल नहीं होती हैं, but are available in online shopping, लेकिन ऑनलाइन शॉपिंग में अवेलेबल होती हैं, ठीक है। We can easily buy him, हम उसे आसानी से बाई कर सकते हैं, and order it at any address, और किसी भी एड्रेस पे ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये हुआ usage of mobile phone. Clear मेरे भाई? चलो अब हम लोग देखते हैं misuse of mobile phone.
ओके भाई चलो, तो अब हम लोग देखते हैं क्या misuse of a mobile phone. अब देखो मिसयूज ऑफ मोबाइल फ़ोन में आप क्या लिखोगे, सबसे पहले तो इसका यूज कर कर साइबर क्राइम्स में किस तरह मतलब गलत चीज़ें होती है इसको हम लोग लिखते हैं कि लिख दो कि mobile phones crimes, mobile phone crimes are cyber crimes committed through mobile phones. Okay, मतलब जो मोबाइल फ़ोन क्राइम है वो क्या कहलाते हैं, आर कॉल्ड, ऐसे भी लिख सकते हो mobile phone crimes are called cyber crimes which, यहाँ लिख दोगे कि विच यानी जो कमिटेड थ्रू मोबाइल फ़ोन, जो मोबाइल फ़ोन के द्वारा मतलब किए जाते हैं एक तरह से, ठीक। Most cyber crime is committed by cyber criminal और हैकर्स, मतलब बहुत सारे जो मतलब साइबर क्राइम हैं वो कमिटेड यानी एक तरह से कमिट किए जाते हैं साइबर क्रिमिनल द्वारा या हैकर द्वारा। देखो साइबर क्रिमिनल और हैकर में अंतर है, हैकर जो होते हैं वो अच्छे काम भी करते हैं, ठीक है, और बुरे काम भी करते हैं, ठीक है। जैसे हैकर जो होते हैं भाई वो मतलब जैसे भारत के हैकर हैं, ठीक है, तो अलग अलग देशों के जैसे आ, मतलब जैसे आ, पाकिस्तान है, पाकिस्तान भाई कोई सीक्रेट प्लान कर रहा है भारत पर, पर अटैक करने के लिए, तो हैकर मतलब कोशिश करेंगे कि वो इन्फॉर्मेशन क्या है, क्या बता रहे हैं, उनको हैक कर ले, तो ये देश के लिए तो एक अच्छा भी काम हुआ, ठीक है। तो हैकर अच्छा भी काम करते हैं, लेकिन जो साइबर क्रिमिनल होते हैं वो हमेशा वो बुरा काम ही करते हैं, ठीक है। चलो मतलब किसी ना किसी तरीके से मतलब धोखा देकर दूसरे को और पैसे कमाना, सिंपल। अब देखो आगे लिखोगे, okay, who want to make money, और जो मनी बनाना चाहते हैं, यानी मोस्ट साइबर क्रिमिनल्स क्या करते हैं कि कमिटेड करते हैं, most cyber crime is committed by cyber criminals और hackers who want to make money, यानी सिंपल है कि वो मनी बनाना चाहते हैं। आगे लिख दोगे कि cyber crime is a criminal activity, यह एक क्रिमिनल एक्टिविटी है और इसके लिए सज़ा भी होती है भाई, ऐसा नहीं कि छोड़ दिए जाओगे। चलो यहाँ आगे चलते हैं। ओके, यहाँ मैंने लिखा है क्या कि here are some type of cyber crime, सब साइबर क्राइम के कुछ यहाँ टाइप है और एक दो तीन कर कर मैंने लिख दिया है। सबसे पहला phishing, phishing means email fraud. आजकल ये बहुत हो रहा है, हम लोग यूट्यूबरों के साथ आप देखते हो, ये सुने होंगे कि भाई ईमेल भेजा, ईमेल में एक लिंक भेजा, मैंने क्लिक कर दिया तो मेरा यूट्यूब चैनल हैक हो गया, तो ये भी एक ईमेल फ्रॉड है, ठीक, तो उसको फिशिंग बोलते हैं। Second identity fraud, identity fraud आप जानते ही हो कि जैसे आपके आइडेंटिटी का यूज कर कर और कहीं ना कहीं फ़ायदा लेना, जैसे इसको आइडेंटिटी फ्रॉड को यानी where personal information is stolen and used, यानी आइडेंटिटी फ्रॉड करना यानी आपका आइडेंटिटी यूज कर कर और कुछ गलत चीज़ें करना, कुछ चीज़ें चुराना या जो भी हो गया, ठीक। सेलिंग इलीगल आइटम्स ऑनलाइन, यानी ऑनलाइन इलीगल आइटम भी सेंड करना क्या है, एक तरह से आ, साइबर क्राइम है। जैसे आजकल तो ये क्या क्या अलाउ है, चलो मैं नहीं लिखता हूँ, ठीक। तो वही, अच्छा ये ठीक है, ये जो मैं लिखा, ठीक है, अल्कोहल, ये तो इलीगल चीज़ नहीं है। इलीगल चीज़ हो जाएगी आपकी जैसे ड्रग्स हो जाएंगे, ड्रग्स, ठीक है, क्योंकि ड्रग्स बैन है और उसको बेचना एक तरह से मान लो वो इलीगल हो जाएगा। Theft and sale of corporate data, okay, theft means वही थीप या थेफ्ट, मतलब थीप मीन्स चोर और थेफ्ट मीन्स चुराना, तो theft and sale corporate data यानी कॉर्पोरेट डाटा चोरी कर कर बेचना। आपने फिल्मों में देखा होगा कि इस फिल्म का डाटा चोरी कर कर और मतलब फिल्म बोल रहा हूँ सॉरी, मतलब फिल्मों में आपने देखा होगा कि इस कंपनी का कोई है डाटा चोरी कर कर और दूसरी कंपनी को बताया जाता है, उस कंपनी के शेयर गिर जाते हैं, ठीक है, तो ही मतलब कंपनी का डाटा चुरा लेना, सिंपल। चलो तो ये सब क्या है, ये साइबर क्राइम्स के एक तरह से टाइप है। अंत में लिख दोगे कि addiction of a mobile phone, ये हम लोग क्या लिख रहे हैं, मिसयूजेज ऑफ मोबाइल फ़ोन में। तो हमने यूजेज ऑफ मोबाइल फ़ोन में इतनी चीज़ें लिखी थी, ठीक है, ये इतनी चीज़ें लिखी थी, और ये मिसयूजेज ऑफ मोबाइल फ़ोन में दो ही टॉपिक पे मैंने लिखा है। हालांकि ये थोड़ा बड़ा हो गया है, और बड़ा देखो बड़ा बड़ा से मतलब नहीं है, ये आपके सोशल लाइफ से रिलेटेड है तो आसानी से चीज़ें याद हो जाएंगी। Addiction of a mobile phone में आप लिख दोगे कि it is a true, it is true that, यह सही है डैट कि एक्सेस ऑफ एनीथिंग यानी किसी भी चीज़ का एक्सेस is not good, अच्छा नहीं होता है, मतलब एक्सेस मन बहुत ज़्यादा एक तरह से एक्सेस यूज मतलब बहुत किसी भी चीज़ का अच्छा नहीं होता। It is true, जैसे कहा जाता है that excess of anything is not good, कि किसी भी चीज़ का ज़्यादा यूज अच्छा नहीं है, वो सही बात है। We spend our precious time, हम अपना प्रीसियस टाइम महत्वपूर्ण समय आ, क्या करते हैं कि स्पेंड करते हैं ऑन मोबाइल फ़ोन्स यानी मोबाइल फ़ोन पे। फिर किसी का कॉल आ रहा है क्या भाई, चलो। एवरी डे यानी per day, per day, which has very bad effect on our time as well as health, जो हमारे हेल्थ पे और हमारे टाइम पे बहुत बुरा असर डालता है, ठीक मेरे भाई। तो ये एडिक्शन ऑफ मोबाइल फ़ोन्स में लिख दोगे। तो ये हमने लिख दिया usage and misusages of mobile phone में, मोबाइल फ़ोन पे क्या आर्टिकल। तो ये आपका छः मार्क का है। हालांकि हमने बड़ा काफ़ी लिख दिया, ठीक है, हमने काफ़ी बड़ा लिख दिया, लेकिन बड़ा भी बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि मैंने ये टॉपिक वाइज लिखा है तो ये थोड़ी थोड़ी दूरी बहुत ज़्यादा ये हो गई है तो लग रहा है कि बड़ा है, बड़ा नहीं है, ठीक। चलो ठीक है, आप इसको याद करना चाहते कर सकते हो। अगला हम लोग ओके आगे अब आ जाता है ग्रामर सेक्शन वाला। चलो ग्रामर सेक्शन वाली जितनी चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। ग्रामर सेक्शन, इसमें आपका चौथा प्रश्न है और इसमें ए बी सी डी कर कर चार प्रश्न है, देख सकते हो। पहला क्या है कि rewrite the following sentence into indirect, इसको हमें इनडायरेक्ट में लिखना है। Mohan said to Seema please help me. Okay, Mohan ने सीमा से कहा कि प्लीज हेल्प मी, तो इसका बना दोगे कि Mohan requested Seema to help him, ठीक।
चलो उसके बाद change the following into passive voice, इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। I am writing a letter, तो ये भाई ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट बन जाएगा, ये सब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट बन जाएगा, सिंपल। तो a letter is being written by me, ऐसे इसका बना दोगे। उसके बाद क्या है, इसको पंचुएट करना है। She said to me have you even been to Goa, यानी तुमने कभी गोवा गई हो या विजिट की हो, तो इसका कैसे इसका कर दोगे कि सी सैड टू मी, इस तरह इसको इन्वर्टेड कामा कर दोगे, यहाँ कामा लगा दोगे, ठीक है। Have you even seen to the Goa, ऐसे कर दोगे ये, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा क्लियर मेरे भाई। आगे चलते हैं, अगला हम लोग का चौथे के बाद ये पांचवा प्रश्न, आ, नहीं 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 सॉरी, चौथा में अभी एक बाकी है, ये वाला ट्रांसलेशन वाला, ट्रांसलेशन करना है इसका हिंदी टू इंग्लिश, चार मार्क का है। चलो मेरे भाई तो इसको भी कर किया हूँ वहाँ पे। देखो वर्षा ऋतु सभी सभी ऋतुओं से अच्छी है, मतलब रैनी सीजन क्या है, is the best season of all season. तो लिख दो यहाँ पे कि the rainy season is the best of all season. चारों ओर हरियाली दिखाई देती है, तो greenery is visible all where, ठीक। कृषि के लिए बहुत कृषि के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है, तो लिख दोगे कि rain is important for agriculture, ठीक। उसके बाद लिख दोगे कि वर्षा और वन एक दूसरे पर निर्भर हैं, तो rain and forest are depend on each other, okay. यानी जो रेन और फॉरेस्ट है वो एक दूसरे पे क्या है, डिपेंड है। तो ये आप लिख दोगे, इसका हिंदी ट्रांसलेशन कर दोगे, इसका आपको चार मार्क मिल जाएगा, सिंपल। चलो अब देखो लिटरेचर सेक्शन पे आ जाते हैं भाई, ग्रामर के बाद हम लोग लिटरेचर सेक्शन पे। अब देखो इसमें हम लोग लिखते हैं, इसमें अब ओके लिटरेचर सेक्शन में अब आपके बुक से क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो चलो इसको करते हैं बुक से आपके। पहला इसमें क्वेश्चन देखो आपका तीस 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 या चालीस शब्दों में इसका लिखना होगा, ये आपके प्रोज से होगा, ठीक है। यहाँ पे देखो चार प्रश्न होगा, ए बी कर कर और प्रत्येक में अथवा होगा, हालांकि अथवा वाला आपको नहीं करना होगा, जैसे ये दिया है ये दिया है, तो दोनों में से कोई एक ही करना है। मैं एक ही बताता हूँ आपको, चलो मैं सॉरी मैं दोनों बताता हूँ, एक्चुअली मुझे कहीं जाना है, दिमाग उस तरफ मेरा जा रहा है तो फिर डिस्टर्ब हो रहा हूँ। चलो जल्द जल्द करा देता हूँ क्योंकि अब तो ये आपके बुक से है। Who was Anne Frank, where did she write diary, okay मतलब एन फ्रैंक कौन थे, उसने कहाँ डायरी लिखा था, तीस शब्दों में इसका आंसर आपको लिखना है। या फिर इसका नहीं लिखना चाहते हो तो इसका लिख दो कि what is Coorg famous for, what is Coorg famous for, यानी कुर्ग किसके लिए फेमस था। चलो दोनों का आंसर देखो यहाँ पे लिखा गया है। चलो यहाँ पे देखो कि Anne Frank was a German born Jewish girl, मतलब एन फ्रैंक जर्मन में जर, जर्मनी में जन्मी एक जूइश गर्ल थी, यहूदी, जूइश गर्ल यानी यहूदी लड़की थी। हु रोट अ डायरी, जिसने एक डायरी लिखा था, वाइल इन हाइडिंग यानी हाइडिंग के समय, छुपे हुए समय, विथ हर फैमिली यानी अपनी फैमिली के साथ, एंड फोर फ्रेंड और चार दोस्तों के साथ, इन एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम में। इतना ही लिख दोगे तो आपका आंसर हो जाएगा। बाकी आगे ये जोड़ना चाहते हो कि during the German occupation of the Netherland in World War two, यहाँ तक भी लिख सकते हो, बाकी यहाँ तक भी लिख सकते हो। ये जो एम्स्टर्डम मैंने लिखा है तो आपका सही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। बाकी ये पूरा भी लिख दोगे तो और अच्छा है। बाकी आगे चलते हैं कि what is Coorg famous for, Coorg किस लिए फेमस था भाई? तो देखो यहाँ पे लिखा गया है क्या कि Coorg is a smallest district of Karnataka, it is famous for coffee, spices and rain forest, यानी वर्षा वनों के लिए फेमस है, ठीक। कॉफ़ी के लिए, स्पाइसेस के लिए, मसालों के लिए, कॉफ़ी के लिए और रेन फॉरेस्ट मीन्स वर्षा वनों के लिए फेमस है। It is also famous for hospitality, wild life and adventure sports, मतलब यह हॉस्पिटलिटी यानी एक तरह से हम बोल सकते हैं कि जैसे मेहमान नाजी, ये हॉस्पिटलिटी मीन्स मेहमान नाजी, मतलब एक नहीं बोलते हैं कि मतलब वहाँ पे जाने पे बहुत मतलब हमें अच्छा सर्व किया जाता है, मतलब बहुत वहाँ का अच्छा सिस्टम है। हम उस होटल में गए तो मेरी हमारी मेहमान बाजी मेहमान नाजी बहुत अच्छे से हुई, तो वो मेहमान नाजी के लिए भी प्रसिद्ध है। तो it is also famous for hospitality, wild life और and adventure sport. Wild life यानी जंगली एक तरह से जीवन और एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए भी फेमस है। तो ऐसे लिख दोगे। अब चलो इन दोनों में से कोई एक आपको लिखना होगा, बाकी मैंने दोनों बता दिया। उसके बाद यहाँ बी है, इनमें से दोनों में से कोई एक लिखना होगा। पहला क्वेश्चन है कि what was Lencho remark for the poet office employees. Okay, for the poet में बोल दिया post. What what was Lencho remark for the post office employees. Okay, मतलब पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज को लेंचो ने किस प्रकार रिमार्क किया भाई? बंच ऑफ क्रुक्स, मतलब उनको कहा बंच ऑफ क्रुक्स क्योंकि भाई उसके उसने सोचा कि मैंने सौ पीसेस मांगा है और यहाँ पे सत्तर पीसेस ही मिले हैं, यानी तीस पीसेस लग रहा है कि ये जो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज है उन्होंने चुरा लिया है, तो इसीलिए उन्हें आ, मतलब बंच ऑफ क्रुक्स उसने बोला। ठीक, सिंपल। तो यहाँ पे इसका लिख दोगे, देखो यहाँ पे लिखा गया है कि Lencho remarks remarks for the post office employees bunch of crooks because, क्योंकि he found only seventy pieces in the envelope, उन्हें केवल उसने केवल सेवेंटी पीसेस इनवेलप में पाया। ही थॉट, उसने सोचा दैट कि the employees of the post office, यानी पोस्ट ऑफिस के employees had stolen the rest of the money, यानी जो भी अब बचा हुआ मनी यानी तीस पीसेस था उसको वो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज चुरा लिए थे, इसीलिए लेंचो ने उन्हें बंच ऑफ क्रुक्स कर कर रिमार्क किया। सिंपल, ये आंसर है इसका। उसके बाद यहाँ एक और कर कर है, इसको लिखो तो आपको इसको लिखने की जरूरत नहीं है, बाकी दोनों में से कोई भी लिख सकते हो एग्जाम में आपका मन। What was the meaning of freedom for Mandela, यानी मंडेला के लिए फ्रीडम का मीनिंग क्या था, तो इसको लिख दोगे कि the meaning of freedom for Mandela is the freedom that is not obstruct in leading a lawful life, ऐसे लिख दोगे आपका इसका दो मार्क मिल जाएगा। अब देखो आगे क्या है, प्रश्नोत्तर संख्या छः, प्रश्नोत्तर संख्या छः, अब ये चार मार्क वाला है, ठीक है, ये भी आपके प्रोज सेक्शन से है। इसमें आपके कितने दो प्रश्न दिए हुए, दोनों में से कोई एक ही लिखना है, क्योंकि लिखा है कि answer any of the following in sixty one, इसको सात सात साठ शब्दों में इसका आंसर लिखना है, जिसका आपको चार मार्क मिलेगा, और दोनों में से कोई एक का, क्योंकि एनी वन लिखा है, आंसर एनी वन, <coughs> ठीक है। चलो तो पहला है कि what did Kisa Gautami learn about death, death के बारे में किसा गौतमी ने क्या सीखा, तो यहाँ पे देखो व्हेन दी आ, क्या है भाई, छः का ये ये वाला है। इन द एंड, अंत में किसा गौतमी वाज फ्री, किसा जो गौतमी थी वो क्या थी, फ्री फ्रॉम ऑल इल्यूजन, यानी सभी इल्यूजन से फ्री हो गई। She wandered from house to house, वह क्या हाउस टू हाउस यानी घर घर भटकी, to get a handful mustard seeds, यानी एक मुट्ठी मस्टर्ड सीड के लिए। और वो किसने मांगा था, वो बुद्धा ने मांगा था भाई, ठीक है, और एक ऐसे घर से मांगा था जहाँ कोई न मरा हो, लेकिन वो घर घर भटकी और ऐसा घर कहीं नहीं मिला कि भाई उनको मस्टर्ड सीड मिल जाए उस घर से जहाँ कोई न मरा हो, ठीक है। तो अंत में वही समझ गई कि भाई मतलब जो मौत है एक तरह से अपरिहार्य है, आनी ही आनी है एक दिन, ठीक। तो वही आप इसमें सब लिख दोगे। तो देखो in the end Kisa Gautami was free from all illusion, she wandered from house to house to get handful of mustard seed but she could not find, लेकिन वो उन्होंने नहीं पाया। She realised the universe, in end लिख दो कि इंड इंड इन एंड अंत में सी रियलाइज, उन्होंने रियलाइज किया दी यूनिवर्सल ट्रूथ that की द यूनिवर्सल ट्रूथ, मतलब मौत जो है अपरिहार्य है, यूनिवर्सल है, आएगी ही आएगी एक तरह से बोल सकते हैं। That all mortal are destined to die sooner or later, यानी सभी को एक ना एक दिन बोल सकते हैं कि मरना है। डेथ स्पेयर्स नॉन, यानी डेथ डेथ यानी जो मौत है किसी को नहीं छोड़ती, ठीक है। तो ये लिख दोगे आपको चार मार्क मिल जाएगा। या इसमें ये सिक्स का ए था ना, और इसमें सिक्स का बी, बाकी आप दोनों में से कोई एक ही करना है क्योंकि एक ही बोला था, लेकिन चलो इसको भी देख लेते हैं क्योंकि आपके एग्जाम में कोई भी आ सकता है मेरे भाई, किसी में ये आ सकता है, किसी में ये। चलो तो how did the bus conductor receive Bali, okay जो बस कंडक्टर था उसने जो बाली थी उसको कैसे रिसीव किया, तो देखो यहाँ पे आता हूँ, सिक्स का बी वाला, when the conductor stretches our hand to help Bali, यानी बाली को अपना मतलब हैंड भाई बस में चढ़ने के लिए स्ट्रेच किया, एक तरह से बोल सकते हैं कि आगे बढ़ाया, गेट ऑन द बस यानी वही बस में लेने के लिए। सी एक्ट, तो उसने ऐसे किया, she act like a mature lady, तो उसने एक मैच्योर लेडी की तरह एक्ट किया। एंड से, और कही और बोली, डैट की she can get on by herself, कि वह अपने आप चढ़ सकती है, हट जाओ तुम। <laughs> ठीक है। सी आल्सो से, उसने कहा, उसने यह भी कहा, डैट की she does not need help, कि उसे हेल्प की जरूरत नहीं है। The conductor is a cheerful person, जो कंडक्टर था एक चीयरफुल यानी खुशमिजाज आदमी था, एंड फॉन्ड ऑफ जोकिंग, और क्या था भाई, जोकिंग का शौक था, मतलब हंसी मजाक करने का एक तरह से बोल सकते हैं। सो, इसलिए ही call, he calls Bali madam, इसलिए उसने कहा कि ठीक है बाली मैडम, ऐसा कहा होगा, ठीक है, मतलब मैडम पुकारा छोटी बच्ची को, क्योंकि उसने कैसे एक्ट किया, एक मतलब, मतलब वो बहुत एक्साइटेड थी लड़की बस पे चढ़ने के लिए, क्योंकि पहली बार चढ़ रही थी, तो वो सब कुछ अपने से करना चाहती थी। तो चलो यहाँ पे चीज़ें हो गई, आगे देखो, आग, आगे लिखोगे कि बट लेकिन, ओके, यहाँ पे मतलब ये किसके बारे में लिखा जा रहा है, कंडक्टर की। The conductor is the cheerful person and fond of joking, so he call Bali madam, ठीक। बट ही बिहेव्ड, लेकिन उसने बिहेव किया वेरी वेल, बहुत अच्छी तरह, विथ बाली यानी बाली के साथ। When he entered the bus, जब उसने बस में इंटर किया, ही गाइडेड हर, उसने उसको गाइड किया, toward the cent, toward the seat and gave her ticket, okay, उसे और टिकट भी दिया, ठीक। चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात क्या है कि how will you know in the jungle whether it is the Asian lion और सम अदर बीस्ट। ओके, तो इसका देखो यहाँ पे आंसर है क्वेश्चन नंबर सात का कि the poet suggested that if a large and tawny beast in the jungle in the east, east advantage to, इसका मैंने काफ़ी ये खतरनाक आंसर लिख दिया है, ठीक है, इसको छोड़ते हैं। चलो मैं कभी इसका बता दूंगा आंसर नॉर्मल तरीके से लिखकर, आ, चलो ठीक है बता ही देता हूँ, क्या दिक्कत। हाउ विल you know, आप कैसे जानोगे, इन द जंगल, जंगल में, वेदर कभी, it is the Asian lion, कि यह एशियन लायन है, और सम अदर, कि कोई अदर है, ठीक है। तो देखो इसका कैसे लिखोगे मेरे भाई, यहाँ पे देखो लिखोगे कि the poet suggest that, poet ने सजेस्ट किया डैट कि if a large and tawny beast in the jungle in the east a advance, uh, advance towards us then it is Asian lion. यानी कहने का मतलब क्या है कि मतलब जंगल में पूर्व में अगर हमें क्या एक लंबा, ठीक है, लार्ज एंड टाउनी, लंबा मतलब एक तरह से, और उसके मतलब टाउनी एक तरह से बोल सकते कि जैसे चीते टाइप, चीतेदार टाइप का वो मतलब, आ, हमें मिले तो वह क्या होगा, एक एशियन सी होगा। We can identify it when it roar, और हम इसे ऐसे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं जब वो दहाड़ता हो, एंड रोवर एट अस, यानी हम पे दहाड़ता हो, while we are dying with fear, और जब हम उसके फियर से या मतलब उसके, अ, रोवर से दहाड़ से मतलब म-, एक तरह से डर जाते हैं। When roaring we come across a wildebeest that it yellow in colour with black stripes, it is a Bengal tiger. Okay, मतलब उस पर क्या हो, एक, आ, स्ट्राइप हो, कैसी स्ट्राइप, आ, ब्लैक स्ट्राइप, तो उसको हम लोग मतलब बंगाल टाइगर, आ, मतलब वो एक अदर टाइगर है, वो बंगाल टाइगर है, तो ये लिख सकते हो। बाकी इसके जगह पे और दिया है, तो ये देखो काफ़ी मतलब लड़के यही करेंगे इस प्रश्न के जगह पे, ये प्रश्न सातवें प्रश्न के जगह पे आपको अथवा दिया रहेगा और अथवा में चार लाइन का पोएम दिया रहेगा, तो ये आप यहाँ जो प्रश्न दिया रहेगा उसको आप मत करना, अथवा वाला करना। अथवा वाला देखो यहाँ पे दिया है कि चार लाइन का पोएम लिखो, देखो यहाँ पे चार लाइन का पोएम लिखो कि write four line any, uh, poem prescribed in syllabus. तो सब लड़के तो पोएम ही लिखेंगे, सिंपल है कि चार लाइन का पोएम लिख दो प्रश्न का उत्तर लिखने से अच्छा। ये पोएम है, देखो डस्ट ऑफ स्नो वाला चार लाइन का लिख दो, सिंपल। चलो आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको write this central idea, okay central idea आपको लिखना है आ, किसी इस दिए गए टॉपिक पे से, यानी दिए गए टॉपिक यानी वही चैप्टर है, इसमें आपके चैप्टर दिए रहेंगे, ठीक, चालीस से पचास शब्दों में देखा लिखा है ना, चालीस पचास वर्ड। चलो तो यहाँ पे हम लोग आ, लिखते हैं। इसमें मैंने किस पे लिखा है, इसमें अमांडा पे शायद लिखा हुआ है। इधर मैं एक मिनट यहाँ पे आ जाता हूँ। अब और पाँच से सात मिनट की वीडियो बची हुई है, पाँच से सात मिनट नहीं, मैं दस मिनट लग जाएगा। चलो ये क्या है, सेंट्रल आइडिया अमांडा पे। Amanda is a poem about child physiology. Okay, child physiology पे आधारित अमांडा क्या है, एक चैप्टर है, रिटन बाय रॉबिन क्लेन, यानी रॉबिन क्लेन द्वारा लिखा गया है। The poem tell us about a little girl, poem जो है एक छोटी बच्ची के बारे में बताता है, अमांडा, अमांडा के। Amanda she is continuously being scolded, जो कंटिन्यूसली यानी लगातार डांटी जाती है, most probably by her mother, यानी सामान्यतः अपनी माँ के द्वारा। बट अमांडा इज, लेकिन अमांडा है lost in her own world. Okay, मतलब but Amanda is lost in her own world, यानी जो अमांडा है डांटी जाती है फिर भी वो अपने संसार में खोई रहती है। The frequent Interference make her unhappy, यानी जो ये मतलब उसकी माँ बार बार डांटती है वो उसको क्या करता है, दुखी करता है। She feels that an orphan has more freedom than her, वो सोचती है कि आ, जो एक ऑर्फन है, ठीक है, यानी जो एक अनाथ है वो भी मुझसे फ्री मतलब आज़ादी से रहती है, वो भी मुझसे फ्री मतलब फ्रीडम में रहती है, ठीक है, क्योंकि उसकी माँ उसको बार बार डांटती है। Clear. The little girl does not pay attention to to what her mother is saying, वह कोई ध्यान कोई भी ध्यान नहीं देती कि उसकी माँ क्या कह रही है। The poem point out that parent must give give some freedom to growing children, मतलब हम बोल सकते हैं कि जी जो ये पॉइंट है हमें सिखाता है कि मतलब एक बढ़ते हुए बच्चे को, यानी जो छोटा बच्चा एक तरह से बोल सकते हैं, आ, उसको मतलब आज़ादी देनी चाहिए पेरेंट्स को, हमेशा डांटना उटना नहीं चाहिए। Con okay children constant scold scolding may adversely affect a child, मतलब एक जो कॉन्स्टेंटली ये बच्चों को मतलब डांटना, दबाव में रखना, ये उसको बुरा एक तरह से बोल सकते हैं, बना सकता है, ठीक है, उनके मतलब दिमाग पे बहुत उल्टा इफेक्ट भी डाल सकता है। तो ये है आपका क्या आ, अमांडा वाले पे सेंट्रल आइडिया। हमने फायर एंड आइस का सेंट्रल आइडिया लिखवा दिया जो आपका फर्स्ट चैप्टर था उसका भी, और ये अमांडा वाला भी हो गया, ठीक। डस्ट ऑफ स्नो, अमांडा और फायर एंड आइस, तीन चैप्टर का सेंट्रल आइडिया याद कर लेना, इन्हीं में से फंस जाएगा आपके एग्जाम में। चलो अब देखो क्वेश्चन नंबर हम लोग का आगे स्टार्ट होता है। अब आप लोग का प्रोज पोइट्री हो गया, ये सप्लीमेंट्री वाले सेक्शन से। यहाँ पहला प्रश्न रहेगा, दो प्रश्न यहाँ रहेंगे, किसी एक का उत्तर देना रहेगा देना रहेगा, लेकिन दोनों का हम लोग देंगे तीस से चालीस शब्दों में तीन मार्क का। और यहाँ भी दो प्रश्न रहेंगे, एक ही का उत्तर देना होगा साठ शब्दों में, जो चार मार्क का होगा, ठीक। चलो तो इसको देखते हैं। पहला है कि what treatment did the doctor give to Tricki. Tricki को आ, मतलब जो डॉक्टर थे वो क्या ट्रीटमेंट दिए, कुछ नहीं दिए क्योंकि वो तो स्वस्थ था भाई, ठीक। तो देखो यहाँ पे लिख दोगे नौ का ए वाला आंसर कि डॉक्टर हेरियट, भाई डॉक्टर का हेरियट नाम था, ठीक है। तो doctor Herriot gave no medical treatment to Tricki, यानी ट्रिकी को कोई भी ट्रीटमेंट, मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया। He realised that the only problem with Tricki was his greed for food, यानी उसने रियलाइज किया कि जो ट्रिकी है उसका मतलब मतलब उसकी प्रॉब्लम केवल भोजन के प्रति लालच है, मतलब वो बहुत खाता है इसलिए वो ऐसा हो गया है, ठीक। फॉर टू डेज, दो दिनों के लिए, he kept an eye on him, उसने मतलब उस पर एक तरह से बोल सकते कि ध्यान रखा, and he gave him no food but plenty of water, उसने मतलब इसको मतलब कुछ नहीं दिया खाने के लिए, लेकिन बहुत थोड़ा पानी दिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं।
When did the tehsildar sahib come to the Bholi village, Bholi के विलेज में तहसीलदार साहब कब आए? भाई जब एक, अ, स्कूल का इनॉग्रेशन करना था, ठीक है। चलो तो यहाँ ये नौ का एक हो गया, ये भी। तो देखो व्हेन मंगला गॉट मैरिड, जब मंगला, अ, का विवाह हो गया था, ठीक है, या हुआ, ठीक है। व्हेन मंगला गॉट मैरिड, जब मंगला का ब्याह हुआ, Bholi was seven year old, तो भोली जो थी सात सालों की थी। In the same year a primary school for girl was opened in her village, यानी उसी समय, अ, एक प्राइमरी स्कूल उनके विलेज में ओपन हुआ, ठीक। वे, a primary school for girl, यानी लड़कियों के लिए ओपन इन हर विलेज, उनके स्कूल में ओपन हुआ। Tehsildar sahib came to perform it inauguration ceremony, यानी उस, वही इसके इनॉग्रेशन सेरेमनी में आए थे तहसीलदार साहब। ही इनॉग्रेट, इनॉग्रेट अ स्कूल, यहाँ नहीं अ मत लगाओ, स्कूल क्या लिख दो। He inaugurated school in Ramlal's village, Ramlal के विलेज में स्कूल को उन्होंने क्या किया, इनॉग्रेट किया। And advised him to send his daughter to school, और उस अपने मतलब उन्होंने मतलब सजेस्ट किया कि अपने आप डॉटर को स्कूल भेजो, ठीक। तो चलो ये हो गया। अब देखो इसका साठ शब्दों में जवाब देना है। पहला इसमें है ए वाला कि how was Bholi taken to school for her primary education. Okay, यहाँ पे इसका मतलब how was Bholi taken to school for her primary education, उसने प्राइमरी एजुकेशन के लिए मतलब पहली बार वो कैसे गई, एक तरह से बोल सकते हैं। तो देखो यहाँ पे इसका लिखा गया है इतना बड़ा आंसर, वही वाला व्हेन मंगला गॉट मैरिड वाला यहाँ से यहाँ तक ये लिख दो, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लिख दो सेम, देखो यहाँ से यहाँ तक लिखा गया है, और थोड़ा सा इसमें जोड़ दो कि since Ramlal did not have to courage to disobey the tehsildar, मतलब जब तहसीलदार एडवाइस दिए कि अपने uh, मतलब आप बच्ची को स्कूल भेजो, यहाँ तक तो आपको मैंने इस, इस क्वेश्चन में बता ही दिया, तो वही से इसका अर्थ है, ठीक है। आगे इसमें थोड़ा सा जोड़ दोगे कि since Ramlal did not have the courage disobey the tehsildar, मतलब वही कहने का मतलब कि जब मतलब तहसीलदार ने कह दिया कि आप अपने बच्ची को स्कूल भेजो, तो उसके बाद भाई इसके पास मतलब जो रामलाल था उसके पास मतलब उसकी आज्ञा की अवहेलना करने का साहस नहीं था। हिज वाइफ सजेस्टेड, उसकी वाइफ ने यानी किसकी, रामलाल की, सजेस्ट किया डैट की they should send Bholi to school, कि वो भोली को स्कूल भेजेंगे। Like this Bholi taken to school for her primary education, ठीक। तो सेम यही जो ये ऊपर वाला क्वेश्चन था ना कि when did the tehsildar sahib came to Bholi village, तो इसको थोड़ा लिख दोगे और उसके नीचे, उसके नीचे थोड़ा सा ये जोड़ दोगे इस क्वेश्चन के आंसर के लिए, ठीक मेरे भाई। चलो अगला देखते हैं इसमें का बी वाला आंसर कि what would have happened if Matilda had not lost her diamond.
necklace in the minister's ball. Okay, minister ball में मिनिस्टर के जो बाल पार्टी थी उसमें अगर उसने डायमंड नहीं खोया होता तो क्या होता है, तो भाई वो मतलब कभी मेहनती नहीं बनती, हमेशा दूसरे को दोष देती। ठीक, चलो तो if Matilda Loisel had not lost the necklace she would have continued to think of herself as a victim of fate, यानी हमेशा अपने भाग भाग्य को दोष देती और कहती कि मेरे भाग्य में ही लिखा था, क्योंकि भाई वो एक अच्छा जीवन चाहती थी, मतलब धनी वाली, लेकिन वो तो मिडिल क्लास थी। ठीक, and the heroism okay elicited from her character by the need to pay for replacement necklace would never have develop. Okay, मतलब कहने का मतलब ये है कि मतलब और जो उसके अंदर से जो हीरोइज्म आया, मतलब एक तरह से मतलब जो बोल सकते हैं, मतलब जो कल्पना उसके अंदर से आई, जो मतलब भाई क्योंकि उसे पे करना था भाई, उसने जो नेकलेस खरीद कर दिया था अपनी दोस्त को, तो उसके लिए पैसे पे करना था जो सब उधार उधार लेकर खरीदी थी, तो मतलब उसके लिए उससे बहुत मतलब मेहनत करना पड़ा। तो ऐसा मेहनत करने वाली वो नहीं बनती अगर ये नेकलेस नहीं खोता तो। ठीक है, तो ये इसका आंसर है, आप लिख दोगे आपका ये कितने मार्क का, चार मार्क का है, मिल जाएगा। तो देखो दोनों में इसको एक का है, मतलब यहाँ दोनों में इसको एक ही लिखना होगा आपको, इसमें से दोनों में इसको एक लिखना होगा, लेकिन मैं सभी बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि आपके एग्जाम में कौन कौन आएगा कोई भरोसा नहीं। ठीक मेरे भाई, चलो तो ये एक तरह से रहा हम लोग का पेपर सेट। इधर आप लोग देख सकते हो ये डी आई वाला, इससे पहले हम लोगों ने डी एच वाला सॉल्व कर लिया है, ये डी एच के बाद डी आई पेपर सेट यानी सेकेंड पेपर सेट आपका हो गया मेरे भाई। ठीक है, चलो तो इसको आप पढ़ लेना, और बाकी पहला पेपर सेट आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हो। और उसके अलावा हमारी जो ऐप है U P M S P study, इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, आपका स्टडी में काफ़ी हेल्प करेगी। ठीक, चलो चलो मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।